जय हिंद स्टूडेंट्स, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का DefenceWallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी की प्रिपरेशन एग्जामिनेशन की बहुत अच्छी चल रही होगी। देखिए, जो भी आप प्रिपेयर करते जा रहे हैं उसका रिवीजन भी करते जाइए और जिन भी चीज़ों को आप पढ़ते हैं, किसी भी टॉपिक को अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपका जो एम होना चाहिए वो एम होना चाहिए कि आपके बेसिक्स बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाए। बेसिक्स में अगर कहीं भी डाउट आ रहा है किसी पॉइंट के अंदर, वापस से उसको देखिए और अपने बेसिक्स को मजबूत करते जाइए, क्योंकि क्या है, अगर बेसिक मजबूत होंगे तो फिर आगे किसी भी तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, आप आसानी से कर लेंगे। चलिए आज के टॉपिक की बात करते हैं। polity के अंदर हम बहुत सारे टॉपिक्स कर चुके हैं। हमने प्रियम्बल पढ़ा, इसके बाद हमने संविधान के अंदर फंडामेंटल राइट्स के बारे में जाना, हमने कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्ट्री के बारे में जाना, फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में जाना, डीपीएसपी हम लोगों ने देख लिए। आज जिस टॉपिक के बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके हर एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। आज हम पढ़ने वाले हैं इंडिया की पार्लियामेंट के बारे में, संसद के बारे में पढ़ने वाले हैं और बेसिकली आज Union Legislature के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसे हिंदी में कहा जाता है संघीय कार्यपालिका। अब Union Legislature में क्या पढ़ने वाले, तो हम लोकसभा के बारे में जानेंगे, राज्यसभा के बारे में जानेंगे, इसके अलावा उनके मेंबर्स का इलेक्शन किस तरीके से किया जाता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, टेन्योर कितना होता है, इसके अलावा लोकसभा के जो स्पीकर हैं, स्पीकर के पद पर कैसे किसी व्यक्ति को बिठाया जाता है, प्रोटेम स्पीकर के बारे में जानेंगे, इसके अलावा राज्यसभा के चेयरमैन के बारे में जानेंगे। तो काफी ज्यादा क्वेश्चंस इस चैप्टर से बनने वाले हैं आपके। आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, पार्लियामेंट एक ऐसा टॉपिक है जो जनरली पूछा ही जाता है। ये पूछा इसलिए जाता है कि हमारे देश में जो भी रूल्स बनाए जा रहे हैं, जो भी रेगुलेशंस बनाए जा रहे हैं, जो भी कानून बनाया जा रहा है, वो कौन बना रहा है बेसिकली? वो हमारी पार्लियामेंट ही बनाती है, हमारी संसद ही बनाती है। तो संसद को जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि कैसे कोई व्यक्ति संसद के अंदर आ सकता है, किस तरीके से पार्लियामेंट के अंदर उसकी प्रोसेसेस चलती है, कोई बिल अगर आया है तो वो कैसे पास होता है, वो एक्ट कैसे बनता है। तो ये सारी चीजों के बारे में हम जानेंगे। इन बिटवीन मैं कुछ आर्टिकल्स को हाईलाइट करूंगा, तो I want कि आप सभी एक नोटबुक लेकर बैठिए, या अगर नोटबुक लेकर नहीं भी बैठे हैं तो याद रखिएगा कि जिन भी पॉइंट्स को मैं बोलता जा रहा हूं आप उन्हें कहीं ना कहीं मार्क कर लीजिएगा। आपको इसका पीडीएफ पीडब्ल्यू ऐप के ऊपर मिल जाएगा। पीडीएफ के अंदर सारी चीजें आपको मिल जाएगी, जिसपे मैं स्टार लगाने वाला हूं, जो पॉइंट्स लिखने वाला हूं, वो सारी चीजें आपको ऐप पे अवेलेबल है, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं और रिवाइज कर सकते हैं। याद रखिएगा, ये जो रेस होती है ना कि कौन जीतेगा इसके अंदर, कौन इस एग्जाम को क्लियर करेगा, ये रेस में रिवीजन करने वाला हमेशा आगे रहेगा। तो ये याद रखिएगा, जितना रिवाइज आप करेंगे उतने ज्यादा नंबर आप लेकर आते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर। आज हमारे Union Legislature polity का आठवां लेक्चर, हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम हमारी पार्लियामेंट के बारे में पढ़ेंगे, लोकसभा के बारे में जानेंगे।
ओके, लोकसभा के बारे में जानेंगे, इसके बाद राज्यसभा के बारे में हम जानेंगे। राज्यसभा के बारे में जानने के बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानेंगे जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है काफी। देखिए, इन बिटवीन इस लेक्चर में कुछ इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स भी हैं, कुछ संवैधानिक संशोधन भी आएंगे, तो उनका भी आप ध्यान रखिएगा, उनके बारे में भी मैं आपको बताता जाऊंगा। हालांकि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स को लेकर एक अलग से लेक्चर मैं लूंगा आपका, जिसमें सारे जितने भी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं जो अब से अभी तक हुए हैं, तब से जब से संविधान बना है तब से अभी तक जितने भी अमेंडमेंट्स हुए उन सभी के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे लेक्चर की आज की, जो है Union Legislature. अब जो एक शब्द है कार्यपालिका, हिंदी में कहा जाता है लेजिस्लेचर को कार्यपालिका, इसका बेसिकली मतलब क्या होता है? देखिए इंग्लिश में अगर आप डेफिनेशन देखेंगे लेजिस्लेचर की, तो इसकी डेफिनेशन हो रही है a group of people who have the power to make laws and change laws. ऐसे लोगों का ग्रुप, ऐसे लोगों का एक समूह जिनके पास ये अधिकार है, the people who have power to make law, जिनके पास कानून बनाने का अधिकार है। और हमारी संसद में भी यही होता है। हमारी संसद के अंदर अगर हम Union Legislature की बात करें तो इसमें हमारी दो मेजर बॉडीज आती हैं। पहली आती है हमारी लोकसभा, जिसे हम लोअर हाउस के नाम से जानते हैं, हाउस ऑफ पीपल के नाम से भी जाना जाता है। दूसरी होती है हमारी राज्यसभा, राज्यसभा जिसे हाउस ऑफ एल्डर्स के नाम से जाना जाता है, अपर हाउस के नाम से जाना जाता है। यहां पर जितने भी लोग आते हैं ये क्या कर रहे हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये बेसिकली यही काम करते हैं। ये ग्रुप ऑफ पीपल है जो हमारे देश के लिए नए कानूनों को बनाता है और कानूनों को चेंज भी कर सकते हैं। चेंज कैसे कर सकते हैं हम सभी जानते हैं, अमेंडमेंट की प्रोसेस के द्वारा चीजों को चेंज भी किया जा सकता है। तो लेजिस्लेचर का मतलब, कार्यपालिका का मतलब बेसिकली यही होता है कि a group of people who have the power, जिनके पास ये पावर होता है कि वो नए कानून को बना सकते हैं और पुराने कानून को चेंज कर सकते हैं। अब आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो Union Legislature के बारे में पढ़ने वाले हैं, संघीय कार्यपालिका के बारे में पढ़ने वाले हैं। बेसिकली मैं बात करूं तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, सेंट्रल के अंदर हमारे जो दो हाउसेस की बात की जाती है, लोकसभा और राज्यसभा, उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। बट हमारे देश में हम सभी जानते हैं स्टेट लेजिस्लेचर भी होता है, हर राज्य की भी कार्यपालिका होती है और हमारी सेंट्रल की भी एक कार्यपालिका है, यूनियन की भी एक कार्यपालिका है, यूनियन का भी एक लेजिस्लेचर है जिसे हम Union Legislature के नाम से जानते हैं। थोड़ा सा इस चीज को हम थोड़ा सा और एलेबोरेट करते हैं कि बेसिकली हम क्या जानना चाह रहे हैं। देखिए, जैसे अगर मैं सेंट्रल या Union Legislature की बात करूं तो दो हाउसेस यहां पर है। एक हमारा होता है लोकसभा, जिसे हम लोअर हाउस के नाम से भी जानते हैं, इसे हाउस ऑफ द पीपल के नाम से भी जाना जाता है। हाउस ऑफ द पीपल इसलिए कहा जाता है, लोगों का हाउस इसलिए कहा जाता है बिकॉज यहां पर जितने भी लोग चुनकर आते हैं लोकसभा में, उन्हें आप और हम मिलके इलेक्ट करते हैं। इलेक्ट कैसे करते हैं? हम लोग वोट डालते हैं और जिनको हम वोट डाल के जिताते हैं वही लोग यहां पर आके बैठते हैं। दूसरी तरफ हमारा दूसरा हाउस जो होता है वो हमारा होता है राज्यसभा, जिसे हम अपर हाउस के नाम से जानते हैं, इसे हाउस ऑफ एल्डर्स भी कहा जाता है। यहां पे जो इलेक्शंस होते हैं, मतलब यहां पर जितने भी लोग आते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शंस के थ्रू आते हैं। कैसे होगा वो हम आगे बात करेंगे।
हमारे जो राज्यों की स्टेट असेंबलीज होती है, स्टेट असेंबली से चुन के इन्हें यहाँ पर भेजा जाता है, जिसके बारे में आगे अभी हम बात करेंगे। तो यही जो हमारा बायसेम्बलाइजेशन है, जो ड्यूल हाउसेस हमारे यहाँ होते हैं, यही हमारा Union Legislature है कि हमारी जो संघीय कार्यपालिका है उसमें मेजरली दो हाउसेस हैं हमारे, एक है हमारा लोकसभा, दूसरा है हमारा राज्यसभा। अब एक प्रश्न काफी बार उठता है कि दोनों हाउसेस में से सबसे ज्यादा पावरफुल हाउस कौन सा है, लोकसभा ज्यादा पावरफुल है या राज्यसभा ज्यादा पावरफुल है? ये तो आपको तभी समझ में आएगा जब आप पूरा लेक्चर देखेंगे, और मैं अभी भी अभी से नहीं बताऊंगा आपको ये चीज, क्योंकि कई मामले ऐसे हैं जिसमें राज्यसभा के पास पावर है और कई मामले ऐसे हैं जिसमें लोकसभा को प्रिविलेज है, लोकसभा के पास पावर है, वो इनिशिएटिव ले सकता है। क्या वो चीजें होती हैं जिनके बारे में हम आगे जानते जाएंगे। अब अगर बात की जाए कि ये जो लेजिस्लेचर का प्रोसेस है, Union Legislature, ये प्रोसेस हमने बेसिकली लिया कहां से है। जैसे हमारे देश में लेजिस्लेचर की बात की जाए तो दो हाउसेस होते हैं, बायसम्बलाइजेशन है। ये जो प्रोसेस हमने लिया है बेसिकली कि दो हाउसेस होंगे, एक हमारा लोकसभा होगा, एक हमारा राज्यसभा होगा, एक अपर हाउस होगा, एक लोअर हाउस होगा। ये प्रोसेस हमने ली है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से। ब्रिटेन के अंदर भी यही होता है, हाउस ऑफ कॉमन्स है वहां पर और हाउस ऑफ पीपल की बात की जाती है। तो ये इस तरह के हाउसेस जो हैं, ये जो प्रोसेस है हमने ये कहां से लिया, ब्रिटेन के संविधान से हमने लिया है। दूसरी बात आप याद रखिएगा कि हमारे देश में parliamentary form of governmental system है, जैसा कि हमने बात करी थी। ये प्रोसेस भी जो parliamentary form of government system है, ये भी हमने कहां से लिया था, ये भी हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। Parliamentary form of government system का मतलब ये होता है कि हमारे देश में कोई व्यक्ति विशेष, मान लीजिए कि कोई प्रेसिडेंट अगर बन गया है तो सिर्फ प्रेसिडेंट जो है वो सबसे प्रमुख नहीं होगा। ये नहीं होगा कि अगर लोगों ने किसी पर्सन को एज अ प्रेसिडेंट चुन लिया है, डायरेक्टली वोट देकर भी चुन लिया है, तो सिर्फ प्रेसिडेंट सारे डिसीजन लेगा। हमारे यहां पर ये नहीं होता है। हमारे यहां पर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है कि यहां पर कोई अकेला व्यक्ति डिसीजन नहीं ले सकता, चाहे उसे लोगों ने चुना हो, पर वो अकेला व्यक्ति डिसीजन नहीं ले सकता है। हमारे यहां पर पार्लियामेंट्री फॉर्म में दो हाउसेस बनाए गए हैं, दो हाउसेस के द्वारा जितने भी लोग उन हाउसेस के अंदर है वो ही लोग मिलकर डिसीजन लेते हैं। किसके थ्रू लेते हैं? अपनी मेजोरिटीज के थ्रू लेते हैं, हम जिसके बारे में आगे बात करेंगे। तो ये जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ये हमने कहां से लिया है? ये हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। और हमारे यहाँ पर जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो Westminster model of government है। देखिए Westminster model of government काफी कंट्रीज फॉलो करती है, जर्मनी की बात की जाए, ब्रिटेन की बात की जाए तो बहुत सारी कंट्रीज इसको फॉलो करती है। इसका बेसिकली मतलब ये होता है कि एक हेड ऑफ द स्टेट भी होगा, इसके अलावा दोनों हाउसेस भी होंगे, दोनों हाउसेस के अंदर जो लोग हैं वो इलेक्ट होकर आएंगे। तो ये जो मॉडल है वेस्टमिनिस्टर मॉडल, इस मॉडल को हमने हमारे देश के अंदर भी अपनाया है और ये मॉडल काफी सक्सेसफुल भी रहा है। दुनिया की कई कंट्रीज के अंदर जहां पर ये मॉडल है, ये मॉडल सक्सेसफुल रहा है, लोग इस पर भरोसा करते हैं, क्योंकि जिन लोगों को चुनकर वो ला रहे हैं वो लोग उनमें से ही आते हैं और वो अपना वोट देकर उन्हें इलेक्ट करते हैं। किसी एक पर्सन के ऊपर कंट्री रिलाय नहीं करती है, काफ़ी सारे लोगों को चुन के लाया जाता है और फिर वो लोग मिलकर ही देश का भविष्य तय करते हैं। भविष्य किस तरीके से तय किया जाता है? नई पॉलिसीज बनाई जाती है, नए कानून बनाए जाते हैं। अब थोड़े से स्टैटिक्स की बात कर ली जाए, जो कि क्वेश्चंस में या बात की जाए कि डायरेक्टली एग्जाम में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं, तो हमारा जो यूनियन है उसकी बात कहां पर की गई है, वो पार्ट फाइव के अंदर बात की गई है, आर्टिकल 79 से लेके आर्टिकल 122 तक, ये याद रखिएगा। और जैसा कि हम बात कर चुके हैं कि हमारे देश में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, हमारे देश में जो सरकार है वो संसदीय सरकार है, संसदीय कार्यपालिका एक संसद है। संसद के अंदर हमारे दो हाउसेस होते हैं, अब एक अपर हाउस है, दूसरा लोअर हाउस है। और ये जो प्रोसेस हमने लिया है कि हमारे देश में एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी, ये हमने ब्रिटेन के संविधान से लिया। ये हालांकि हमने ये चीज़ पढ़ ली है, borrowing features of Indian constitution जब हम पढ़ रहे थे उस समय पर मैंने आपको बताया था कि हमारे देश में जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो कहाँ से लिया गया, वो लिया गया ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से। तो पहली स्लाइड में काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर बन जाएंगे। आप किस पार्ट के अंदर आता है हमारा यूनियन, तो पार्ट फाइव के अंदर आ रहा है। इसके बाद जिस तरह की गवर्नमेंट का फॉर्म है हमारे यहाँ पर, जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो हमने किस कंट्री से ली है, वो हमने लिया है ब्रिटेन के संविधान से। क्योंकि यहाँ पर कई बार ऑप्शन में यूएसए आता है और बच्चे कई बार यूएसए में कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या यूएसए से हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लिया, तो यूएसए से हमने नहीं लिया है, हमने जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लिया है वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। ओके, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं। अब आगे हम थोड़ा सा बात करें कि बेसिकली है क्या, किस बारे में बात कर रहे हैं हम। जब हम पार्लियामेंट बोलते हैं तो उसका मतलब क्या है, संसद का क्या मतलब है, संसद किससे मिलकर बनी। देखिए, संसद वही बॉडी है जो देश के लिए कानून बनाती है, देश के लिए लॉज बनाती है, देश के लिए बिल पास करती है। जिन भी लोगों को हम चुनते हैं वोट देकर, डायरेक्टली रूप से हम चुने या इनडायरेक्टली रूप से हम चुने। इनडायरेक्टली कहां पर होंगे? राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं वो इनडायरेक्टली होते हैं, क्योंकि राज्यसभा के मेंबर्स को हम डायरेक्टली वोट देकर नहीं चुनते हैं। वो मैं आगे बताऊंगा फिर उनको कैसे चुना जाता है। पर जिन भी लोगों को हम चुनते हैं वही हमारे देश में कानून बनाते हैं, वही हमारे देश के अंदर नई नई पॉलिसीज लाते हैं। तो वो कहाँ पर ऐसा लिखा है, ये चीज़ कहाँ लिखी है कि उन लोगों को चुना जाएगा, हमारी एक पार्लियामेंट होगी, एक संसद होगी। ये बात लिखी है हमारे संविधान के अंदर, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 79 याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 79 ये कहता है कि हमारे देश की एक पार्लियामेंट होगी और पार्लियामेंट तीन चीजों से मिलकर बनी होगी। नोट कर लीजिएगा, ये एग्जैक्टली क्वेश्चन CDS में पूछा गया है कि पार्लियामेंट किन किन चीजों से मिलकर बनी होती है और पार्लियामेंट के बारे में कौन से आर्टिकल ने बताया। तो आर्टिकल 79 हमारे देश की संसद के बारे में बात करता है और आर्टिकल 79 ये कहता है कि पार्लियामेंट तीन चीजों से मिलकर बनी होगी।
जिसमें पहला होगा आपका अपर हाउस। अपर हाउस मतलब राज्यसभा, उसे अपर हाउस कहा जाता है। राज्यसभा का आर्टिकल है आर्टिकल 80। आर्टिकल 80 राज्यसभा की बात करता है। तो पहली जो चीज होगी आर्टिकल 79 के अकॉर्डिंग, पहला जो बॉडी होगी जिससे मिलकर हमारी पार्लियामेंट बनी है, हमारी संसद बनी है, वो है हमारी राज्यसभा, जो आर्टिकल 80 के अंदर आती है। दूसरा होगा हमारा लोकसभा। लोकसभा जिसे हाउस ऑफ द पीपल के नाम से जाना जाता है और ये आर्टिकल 81 के अंदर आता है। तो दूसरा जो हमारा हाउस होगा जिससे मिलकर संसद बनी होगी वो होगा हमारा लोकसभा, दैट मीन्स आर्टिकल 81। आर्टिकल में कंफ्यूज मत होइएगा, काफी आसान है, 79, 80, 81। तीसरा यहां पर होंगे हमारे देश के राष्ट्रपति, ये भी याद रखना है। जी हाँ, क्योंकि कई बार कंफ्यूजन ये होता है कि पार्लियामेंट सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनी है, पर ये सही नहीं है। हमारे देश की जो पार्लियामेंट है वो तीन चीजों से मिलकर बनी है। पहला हमारा होता है लोकसभा, पहली हमारी राज्यसभा, दूसरी हमारी है लोकसभा और तीसरे हमारे देश के राष्ट्रपति। अब ये चीज तो आपको मैंने बता दी कि तीन चीजों से मिलकर हमारे देश की पार्लियामेंट बनी है, पर इसका रीजन क्या है? बेसिक्स अगर आपको समझने हैं तो रीजन जाना जरूरी होता है। वो एक सेंस ऑफ इंक्वायरी आपके अंदर होनी चाहिए कि अगर ये चीज बताई है सर ने तो इसका रीजन क्या है, what is the reason behind that कि तीन लोग या कह सकते हैं कि तीन डिपार्टमेंट्स इसके अंदर होते हैं। तो देखिए इसका रीजन सिंपल सा ये है कि जब भी कोई बिल पास करना होता है, बिल अगर पास करना है, बिल को आप इस तरीके से समझिए कि देश के अंदर कोई नया कानून लागू होने जा रहा है, कोई नई चीज देश में लागू करना चाहते हैं, तो उसके लिए जिस ड्राफ्ट को भेजा जाता है उस ड्राफ्ट को कहा जाता है बिल। जैसे ही वो संसद के पटल पे रखा जाता है वो बिल बन जाता है, हालांकि उससे पहले वो ड्राफ्ट होता है। पर किसी भी बिल को पास करने के लिए सबसे पहले उसे दोनों हाउस में से किसी एक हाउस में भेजना पड़ता है। मान लीजिए सबसे पहले लोकसभा के अंदर भेजा है, लोकसभा में इस बिल के ऊपर वोटिंग की जाती है। वोटिंग के बाद अगर मान लीजिए बिल पास हो गया है तो ये दूसरे हाउस के अंदर जाता है, पहले हाउस के बाद ये जाएगा दूसरे हाउस में। दूसरा हाउस यहाँ पर हमारा मान लेते हैं हमारा ही है राज्यसभा। राज्यसभा के अंदर भी इस बिल के ऊपर क्या की जाती है, वोटिंग होती है। लोग वोट देते हैं कि इस बिल को पास करना है या नहीं करना है। वोटिंग के बाद अगर ये बिल दूसरे हाउस से भी पास हो जाता है तो दोनों हाउस से पास होने के बाद ही कोई बिल एक्ट या कानून नहीं बन जाता है। ये तब होता जब हमारी पार्लियामेंट सिर्फ दो चीजों से मिलकर बनी होती, लोकसभा और राज्यसभा। पर यहां पर राज्यसभा से पास होने के बाद उस बिल के ऊपर हमारे देश के राष्ट्रपति के, प्रेसिडेंट के सिग्नेचर होते हैं। जब हमारे देश के राष्ट्रपति उस बिल के ऊपर सिग्नेचर कर देते हैं तब जाके वो जो बिल है वो एक्ट बनता है, कानून बनता है। यही कारण है कि हमारे देश के राष्ट्रपति भी पार्लियामेंट का हिस्सा है, क्योंकि पार्लियामेंट का काम क्या होता है, कार्यपालिका का काम क्या काम है, लेजिस्लेचर का क्या काम है। अभी हमने देखा था देश के लिए नए कानून बनाना और पुराने कानूनों को चेंज करना। अब आप बताइए अगर देश में प्रेसिडेंट सिग्नेचर ना करे किसी बिल पर तो क्या कानून बन पाएगा? पॉसिबल ही नहीं है, नहीं बन पाएगा। दैट्स वाई हमारे देश के जो राष्ट्रपति होते हैं वो हमारे देश के संसद का हिस्सा होते हैं। सिंपल सी बात थी, बट जानना जरूरी है, बिकॉज आगे जाके जब आप और भी किसी बड़ी एग्जाम की तैयारी करेंगे, हो सकता है आप में से कुछ बच्चे यूपीएससी की प्रिपरेशन करें, तो इन पॉइंट्स को जानना जरूरी होता है ताकि आपका एक बेस मजबूत हो जाए। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। इस स्लाइड से क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं? इस स्लाइड से आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं कि पार्लियामेंट किस आर्टिकल के अंदर आता है, आर्टिकल 79 पार्लियामेंट की बात करता है, लोकसभा आर्टिकल 81 लोकसभा की बात करेगा और राज्यसभा की बात करता है आर्टिकल 80। तो ये कुछ पॉइंट्स बन सकते हैं और ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है जो कई बार पूछा गया है कि पार्लियामेंट किन किन चीजों से मिलकर बना है। तो याद रखिएगा प्रेसिडेंट को नहीं भूलना है, प्रेसिडेंट भी पार्लियामेंट का हिस्सा ही होते हैं और पार्लियामेंट प्रेसिडेंट से मिलकर बना है। पर यह बात याद रखिएगा प्रेसिडेंट किसी भी हाउस के मेंबर नहीं होते हैं। प्रेसिडेंट ना ही लोकसभा के मेंबर होते हैं ना ही राज्यसभा के मेंबर होते हैं, वो अपने आप में पार्लियामेंट का एक हिस्सा होते हैं। वो मेंबर नहीं है, वो सदस्य नहीं है, और वो पार्लियामेंट का एक हिस्सा है। Is part of the parliament. Okay, clear है पॉइंट यहां तक? आई होप समझ में आ रहा होगा। अब आगे हम सबसे पहले बात करते हैं लोकसभा की। लोकसभा को जानना जरूरी है। लोकसभा को जानना जरूरी इसलिए होता है क्योंकि मेजरली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन के अंदर वो लोकसभा से ज्यादा आते हैं, क्योंकि जो है लोकसभा के अंदर जितने भी लोग चुनकर आते हैं वो डायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू आते हैं। आप और हम डायरेक्टली वोट देते हैं और उन लोगों को चुनते हैं, और जितनी भी पॉलिसीज बनाई जाती हैं, जितने भी बिल्स बनाए जाते हैं, उनमें मेजर जो कंट्रीब्यूशन है वो लोकसभा का होता है। इसलिए लोकसभा को जानना पहले जरूरी है। सबसे पहली बात, लोकसभा किस आर्टिकल के अंदर आता है? लोकसभा आता है आर्टिकल 81 के अंदर, जैसा कि हमने यहां पर बात करी थी। इसके अलावा लोकसभा को हाउस ऑफ पीपल्स भी कहा जाता है और लोअर हाउस भी कहा जाता है। हाउस ऑफ पीपल्स का मतलब होता है लोगों का हाउस। अब ऐसा क्यों कहा जाता है? इसका सिंपल सा रीजन है। इसका रीजन यहां पर आने वाले सदस्यों से जुड़ा हुआ है, इसका रीजन यहां पर आने वाले मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से जुड़ा हुआ है, एमपी से जुड़ा हुआ है। जितने भी लोग लोकसभा के अंदर आते हैं वो डायरेक्टली इलेक्ट होकर आते हैं। आपने इलेक्शंस के अंदर पार्टिसिपेट किया होगा, आपने वोट दिया होगा, तो आपके एरिया के जो भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं आपने उनके लिए वोट किया होगा। अगर हिंदी में बात की जाए तो सांसद के लिए आपने वोट किया होगा। तो जब सांसद का चुनाव हुआ था तो आपके पास ऑप्शंस थे, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज के कैंडिडेट्स सांसद के पद के लिए खड़े हुए थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वो बनना चाहते थे, और आपने किसी एक पार्टी के कैंडिडेट को वहां पर चुना था। तो दैट्स वाई आप जब किसी को चुन रहे हैं तो आपके द्वारा चुने हुए लोग ही लोकसभा के अंदर आते हैं, इसीलिए इसे कहा जाता है house of the people. Lower house इसे कहा जाता है बिकॉज अपर हाउस हम किसे कहते हैं? राज्यसभा को कहते हैं। बट कंफ्यूज मत होइएगा, लोअर हाउस का मतलब ये नहीं है कि लोकसभा के पास पावर नहीं है, भले ही इसका नाम लोअर हाउस है पर इसके पास पावर राज्यसभा से ज्यादा है कुछ मामलों के अंदर, वो मामले में आगे जानेंगे। आगे बात करते हैं कि पहली बार लोकसभा के चुनाव कब हुए, जनरल इलेक्शंस पहली बार कब हुए।
पहली बार देश की लोकसभा कब बनी? तो याद रखिएगा 1951 से लेकर 52 तक चुनाव चले थे और पहली बार 1952 में हमारी पहली सरकार बनी और इलेक्शन के द्वारा पहली सरकार जो चुनी गई वो 1952 के अंदर आई थी। याद रखिएगा इलेक्शंस 1951 से लेकर 1952 तक चले थे। इसके लिए इलेक्शंस कैसे होते हैं? डायरेक्टली इलेक्शंस होते हैं। आप और हम डायरेक्टली जाते हैं और डायरेक्टली जाकर हम वोट करते हैं और जिन लोगों को भी हम चुनते हैं फिर वही लोग हमारे देश की सरकार को चलाते भी हैं, हमारे लिए नई पॉलिसीज भी बनाते हैं, हमारे लिए नई स्कीम्स भी बनाते हैं और देश के अंदर नए कानूनों को भी लागू करते हैं। तो ये एक पूरा प्रोसेस है, याद रखिएगा। उस प्रोसेस को मैंने एक बार आपको फिर से बता देता हूं कि प्रोसेस कुछ इस तरीके का हमेशा रहेगा कि किसी भी कानून को अगर लागू करना है, किसी भी बिल को अगर पास करके कानून बनाना है तो सबसे पहले उसे दोनों हाउसेस से पास होना होता है। हो सकता है कि बिल, ये जरूरी नहीं है कि कोई बिल पहले लोकसभा में जाएगा राज्यसभा में जाएगा। हाँ, कुछ स्पेसिफिक बिल्स के लिए रहता है, जैसे मनी बिल सिर्फ लोकसभा में आ सकता है, बाकी हम किसी भी हाउस के अंदर बिल को प्रेजेंट कर सकते हैं कुछ स्पेसिफिक बिल्स को छोड़कर। जब दोनों हाउसेस से बिल पास हो जाता है और तीसरी बार जब वो जाता है प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट जब उस पर सिग्नेचर करते हैं तभी कोई बिल एक्ट बनता है, तभी कोई बिल जो है वो कानून बनता है, याद रखिएगा। और उसके बाद वो कानून पूरे देश में लागू हो जाता है। जब तक ये पूरी प्रोसेस फॉलो नहीं होगी कानून नहीं बन सकता है। हाँ, कुछ स्पेशल कंडीशंस यहाँ पर होते हैं, जैसे ऑर्डिनेंस की बात की जाए, प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस जारी करते हैं, वो किस कंडीशन में जारी करते हैं वो आगे हम बात करेंगे। पर याद रखिएगा यही वो प्रोसेस है, इसी प्रोसेस के कारण पार्लियामेंट का इंपॉर्टेंस होता है। जैसे एग्जाम्पल की बात की जाए कि अभी हमारे देश में नई एजुकेशन पॉलिसी लागू की गई है, उस एजुकेशन पॉलिसी को दोनों हाउस से पास होना पड़ा था, उसके बाद ही वो पूरे देश में लागू की गई है, एक कानून बना है उसको लेकर। तो ये चीजें काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये पॉइंट्स आपको याद रखने, इसीलिए हम लोकसभा और राज्यसभा को पढ़ रहे हैं। चलिए लोकसभा के अंदर हमने ये देख लिया कि डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। अब लोकसभा की सीट्स की बात की जाए तो लोकसभा में total number of seats constitution के अकॉर्डिंग है 552।
अब कितने
बट कई बच्चों को एक कंफ्यूजन है कि अब ये सीट्स 550 हो गई है। आज इस कंफ्यूजन को भी दूर करेंगे कि 550 क्यों कहा जा रहा है। पर अगर आप किसी भी गवर्नमेंट की वेबसाइट के ऊपर देखते हैं तो आपको जो मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स मिलेगी वो 552 ही मिलेगी। ऐसा क्यों है? पहले सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन जान लेते हैं। हमारे जो स्टेट्स हैं, 28 स्टेट्स हैं, उन स्टेट्स का जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स है मैक्सिमम वो कितना हो सकता है? 530 हो सकता है। मतलब जैसे यूपी, बिहार, एमपी, ये सारी सीट्स को आप जोड़ देंगे तो जो मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स हो सकती हैं वो कितनी हो सकती है? वो हो सकती है 530। इसी तरीके से जो यूटीज हैं, यूटीज की seats maximum number of seats हो सकती हैं यहाँ पर 20, यूनियन टेरिटरीज की हम बात कर रहे हैं, और दो सीट्स होती हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लोगों की। अब सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि एंग्लो इंडियन कम्युनिटी होती क्या है, और ये जो चीज हो रही ना कि नहीं ये 552 नहीं है 550 ही है, ये इसी कम्युनिटी के कारण हो रही है। मतलब इसी कम्युनिटी का जो रिजर्वेशन है उसको हटा दिया है, उसके ऊपर ये बात की गई है। इसके बारे में भी हम बात करेंगे। याद रखिएगा ये मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूं।
आज के टाइम पे हमारे यहाँ पर जो सीट्स है वो 543 है लोकसभा के अंदर और सेवनटीन्थ लोकसभा चल रही है, सत्रहवीं लोकसभा भी चल रही है। तो ये भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। NDA में क्वेश्चन पूछा गया था कि अभी कौन सी लोकसभा चल रही है, तो अभी सेवनटीन्थ लोकसभा चल रही है, सत्रहवीं लोकसभा चल रही है। चलिए सबसे पहले एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लोगों के बारे में जानते हैं। एंग्लो इंडियन कम्युनिटी होती क्या है? देखिए संविधान के अंदर अगर आर्टिकल की बात की जाए, आर्टिकल 366 में ये बताया गया है कि एंग्लो इंडियन कम्युनिटी है क्या। बेसिकली ऐसा कोई भी पर्सन, ध्यान से सुनिएगा, जिसकी माता जी, जिसकी मदर इंडियन ओरिजिन की थी और फादर यूरोपियन ओरिजिन के थे, मतलब फादर यूरोप के हैं और मदर इंडियन ओरिजिन की है, तो ऐसे कपल्स के जो बच्चे हैं, उनके जो चिल्ड्रंस हैं, उन्हें ही कहा जाएगा एंग्लो इंडियन। तो ये काफी इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा। ऐसा इस कम्युनिटी को रिप्रेजेंटेशन इसलिए दिया गया था क्योंकि जब देश आज़ाद हुआ उस समय पर ऐसा कई परिवारों के अंदर था, कई सारे अंग्रेज ऐसे थे जिन्होंने भारतीय महिलाओं से शादी करी और फिर उनसे यहाँ पर उनके बच्चे हुए, तो उन बच्चों को भी एक रिप्रेजेंटेशन देना जरूरी था, इसीलिए इस कम्युनिटी को कहा गया एंग्लो इंडियन कम्युनिटी। अब इस कम्युनिटी के अंदर बात की जाए तो आज के टाइम पर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के रिजर्वेशन को हटा दिया गया है। 104वें संविधान संशोधन 104th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 2019 के अंदर हुआ, इस एक्ट के द्वारा एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के रिजर्वेशन को बेसिकली हटा दिया गया। एस टी एस सी को जो रिजर्वेशन दिया गया, हमारे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को तो रिजर्वेशन दिया गया लोकसभा के अंदर, बट एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को रिजर्वेशन यहां पर नहीं दिया गया। एक और पॉइंट याद रखिएगा, आर्टिकल 331 बात करता है प्रॉपरली यहां पर Anglo Indians representation in Lok Sabha. Lok Sabha के अंदर हमारी जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी है उसके रिजर्वेशन के बारे में आर्टिकल 331 बात करता है और ये आर्टिकल यही कहता है, डायरेक्टली कहता है कि अगर इस कम्युनिटी का प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन लोकसभा में नहीं हो रहा है तो दो मेंबर्स को हमारे देश के जो प्रेसिडेंट है, जो राष्ट्रपति हैं, वो नॉमिनेट कर सकते हैं। मतलब इलेक्शन नहीं होगा, वो नॉमिनेट कर देंगे और उन लोगों को यहां पर रिप्रेजेंटेशन मिल जाएगा। कहां की हम बात कर रहे हैं? यहां पर बात की जा रही है लोकसभा की। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इसी में जब भी आप इसके बारे में पढ़े तो 104th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आपको याद रखना है। क्लियर है? यहां पर बेसिकली अगर बात की जाए तो 95th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा इनके रिप्रेजेंटेशन को 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया था और उसके बाद रिप्रेजेंटेशन को 10 साल बढ़ाया नहीं गया। तो आज की तारीख की बात की जाए तो आज के समय पर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स का रिप्रेजेंटेशन लोकसभा के अंदर नहीं है। जिस तरीके से लोकसभा में होता है उसी तरीके से एक आर्टिकल है, आर्टिकल 333, याद रखिएगा। आर्टिकल 333 स्टेट असेंबलीज के अंदर, स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर गवर्नर को ये पावर देते हैं कि गवर्नर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के एक मेंबर को, यहां पर दो होते हैं बट स्टेट में होते हैं, एक मेंबर को नॉमिनेट कर सकते हैं। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। हालांकि 104th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा ये जो रिजर्वेशन है इसे बढ़ाया नहीं गया, बेसिकली ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा हटा दिया गया है, रिजर्वेशन को बढ़ाया नहीं गया है। तो ये थोड़ा सा काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इस अमेंडमेंट को लेकर। तो Anglo Indian community I hope आपको समझ में आ गया होगा। जो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बता दिए।
आर्टिकल 336 बताता है कि एंग्लो इंडियन कम्युनिटी है क्या। आर्टिकल 331 ये कहता है कि अगर उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं हो रहा है लोकसभा के अंदर तो जो देश के राष्ट्रपति हैं वो दो मेंबर्स को नॉमिनेट कर सकते हैं। और वहीं पर राज्यों के अंदर जो स्टेट असेंबली है, स्टेट असेंबली के अंदर आर्टिकल 333 ये कहता है कि गवर्नर एक मेंबर को, याद रखिएगा, एक मेंबर को नॉमिनेट कर सकते हैं। तो टोटल अगर मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स की बात की जाए तो वो हमारे संविधान के अनुसार कितनी है, 552 है। अब इलेक्शंस की बात कर रहे थे कि करते हैं कि लोकसभा के इलेक्शंस कैसे होते हैं। देखिए, हमारे पूरे देश को अलग-अलग राज्यों में डिवाइड किया गया। राज्यों के बाद इन राज्यों के अंदर अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर इन राज्यों को डिवाइड कर दिया गया। अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज से अलग-अलग लोग इलेक्शंस के अंदर खड़े होते हैं जो अलग अनेक पॉलिटिकल पार्टीज के होते हैं, और इन्हीं पॉलिटिकल पार्टीज के पर्सन्स में से जो चुनाव जीत जाता है वो रिप्रेजेंटेशन करता है उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का लोकसभा के अंदर। अब जो इलेक्शंस हो रहे हैं वो डायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट इलेक्शंस इसलिए हो रहे हैं बिकॉज आप और हम डायरेक्टली जाकर वोट करते हैं। हमारे स्टेट्स की जितनी भी सीट्स है, जैसे यूपी की बात की जाए, लोकसभा के अंदर यूपी की सबसे ज्यादा सीट्स है, 80 सीट्स है। ये जो रिप्रेजेंटेशन होता है कि किसी स्टेट के पास कितनी सीट्स होगी, किसी स्टेट्स के पास कम सीट्स है, किसी के पास ज्यादा सीट्स है, किसी के पास एक ही सीट है और किसी के पास 80 सीट है, ऐसा क्यों हो रहा है? ये बेसिकली डिपेंड करता है उस स्टेट के पॉपुलेशन के ऊपर। पॉपुलेशन के आधार के ऊपर, पॉपुलेशन के रेशियो के ऊपर सीट्स का डिवाइडेशन है। पर इन सीट्स को फिक्स भी कर दिया गया। फिक्स करना इसलिए जरूरी था, अदरवाइज कहीं ना कहीं एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता। क्योंकि देखिए सीधी सी बात है, जिस भी स्टेट का रिप्रेजेंटेशन लोकसभा में ज्यादा होता है, स्टेट का दबदबा काफी ज्यादा होगा। अब अगर ये कर दिया जाए कि जिस भी स्टेट में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है उसकी सीट सबसे ज्यादा हो जाएगी, तो कहीं ना कहीं हम स्टेट्स को पॉपुलेशन बढ़ाने के लिए इंकरेज करेंगे, जो कि पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो सही होगा, पर अगर हम अपने इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें या देश की बात करें तो बिल्कुल भी सही नहीं होगा। दैट्स वाई ये जो सीट्स होती है इन्हें फिक्स कर दिया गया है। किस अमेंडमेंट के द्वारा फिक्स किया गया है उसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। अभी जो बात की जाती है वो ये है कि इस तरह के जो इलेक्शंस होते हैं हमारे यहाँ पर लोकसभा के, वो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजीज के थ्रू होते हैं। आर्टिकल 326 यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी की बात करता है, जो बेसिकली ये कहता है कि 18 साल से ज्यादा की उम्र का कोई भी पर्सन या 18 साल या उससे ज्यादा की उम्र का कोई भी पर्सन हमारे देश में वोट डाल सकता है, इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट कर सकता है और देश की सरकार को चुन सकता है। ये उम्र पहले 21 साल थी, but sixty first constitution amendment act, इकसठवां संवैधानिक संशोधन के द्वारा इस उम्र को 21 साल से घटा के 18 साल कर दिया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये अमेंडमेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस अमेंडमेंट को ध्यान में रखिएगा। बहुत सारे एग्जामिनेशंस के अंदर ये अमेंडमेंट पूछा भी गया है कि कौन से अमेंडमेंट के द्वारा जो एज है, वोटिंग की जो एज है, वोट देने की जो आयु है, उसे कम कर दिया गया और 21 साल से कम करके 18 साल कर दिया गया था। तो वो अमेंडमेंट है सिक्सटी फर्स्ट, इकसठवां संवैधानिक संशोधन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम बात करें तो इलेक्शंस किस तरीके के होते हैं। इलेक्शंस होते हैं फर्स्ट Past the post system. ये सिस्टम हमारे पूरे देश में इलेक्शन के लिए यूज किया जाता है। काफी आसान सा सिस्टम है। अगर किसी एरिया के अंदर तीन लोग किसी पॉलिटिकल पार्टी से खड़े होते हैं, मान लीजिए ए, बी और सी खड़े हुए हैं और टोटल नंबर ऑफ वोटर्स का जो नंबर है वो हंड्रेड है, तो मान लीजिए कि ए जो है, ए पर्सन जो है, ए को यहाँ पर पचास वोट मिल गए हैं, बी को यहाँ पर तीस वोट मिल गए हैं और सी को यहाँ पर कितने मिल गए हैं, ट्वेंटी वोट्स मिल गए हैं। तो यहाँ पर कौन जीत जाएगा? यहाँ पर जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले हैं वो यहाँ पर जीत जाते हैं। तो बेसिकली ये first past the post system को मैंने थोड़ा सा इनडायरेक्टली आपको समझा है। डिटेल के अंदर जब हम इलेक्शंस का प्रोसेस पढ़ेंगे, जिसका एक अलग से सेपरेट लेक्चर है, उसमें इस प्रोसेस को मैं आपको काफी डिटेल में समझाऊंगा कि इस तरह के जो रिप्रेजेंटेशन होते हैं, जो first past the post system हमारे यहाँ पर है, इसके अलावा दो तरीके के और इलेक्शन के सिस्टम्स होते हैं, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे, किस कंट्री में है वो भी बात करेंगे, उसके फायदे क्या है, नुकसान क्या है, थोड़े से उस बारे में भी चर्चा करेंगे। पर अभी की अगर बात की जाए कि जो रेशियो होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि रेशियो जो होता है वो उनकी पॉपुलेशन के आधार के ऊपर होता है, स्टेट्स की पॉपुलेशन के आधार के ऊपर होता है। बट जिन स्टेट्स की पॉपुलेशन सिक्स मिलियन से कम है, मतलब साठ लाख से कम है, वहां पर इस फॉर्मूले को नहीं अपनाया जाता है। याद रखिएगा, जिनकी पॉपुलेशन, ये पूछा जाता है कि जो पॉपुलेशन के रेशियो की हम बात करते हैं, क्या वो सारी स्टेट्स के लिए, क्या वो सभी के लिए होता है? तो नहीं, ऐसा नहीं है। जिन स्टेट्स का पॉपुलेशन सिक्स मिलियन से कम है, लेस देन सिक्स मिलियन है, साठ लाख से कम है, वहां पर हम इस फॉर्मूले को अप्लाई नहीं करते हैं। और एटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार एक के द्वारा जो सीट्स का नंबर है लोकसभा का, वो फिक्स कर दिया गया है दो हज़ार छब्बीस तक। याद रखिएगा दो हज़ार छब्बीस तक जो है वो फिक्स कर दिया गया है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे की बात की जाए तो लोकसभा बेसिकली करती क्या है और उसमें कितना रिजर्वेशन दिया गया है। पहली बात, राज्यसभा के अंदर रिजर्वेशन का प्रावधान नहीं है, इसे नोट कर लीजिएगा। रिजर्वेशन की जब हम बात करते हैं तो एससी, एसटी या किसी दूसरे इकोनॉमिकल आधार पर रिजर्वेशन राज्यसभा में नहीं दिया जाता है। लोकसभा के अंदर रिजर्वेशन दिया जाता है, जी हाँ, लोकसभा के अंदर रिजर्वेशन दिया जाता है और दस दस साल के लिए इस रिजर्वेशन को लंबे समय से बढ़ाया जा रहा है। जैसे अभी एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का जो रिजर्वेशन है उसे नहीं बढ़ाया, but S T S C community का जो रिजर्वेशन है लोकसभा के अंदर जो सीट्स का रिजर्वेशन है उसे बढ़ा दिया गया। आपने देखा होगा कि लोकसभा के अंदर कई ऐसी सीट्स होती हैं जो पर्टिकुलरली रिजर्व होती है या तो शेड्यूल ट्राइब के लिए या शेड्यूल कास्ट के लिए। तो इस सीट्स को रिजर्व किया गया है किसके थ्रू? हंड्रेड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2019, जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा, उसके द्वारा 2030 तक, मतलब और आगे 10 साल के लिए इन सीट्स को रिजर्व कर दिया गया है। अब किसकी कितनी सीट्स है याद रखिएगा, शेड्यूल कास्ट की जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वो 84 यहाँ पर है और शेड्यूल ट्राइब की जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स हैं वो कितनी है यहाँ पर 47 है। आर्टिकल 330 रिजर्वेशन की बात करता है, बेसिकली लोकसभा के अंदर S T S C reservation seats की बात यहाँ पर ये कर रहा है। ये स्लाइड काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार डायरेक्टली आपसे नंबर पूछा जा सकता है कि लोकसभा के अंदर शेड्यूल कास्ट की कितनी सीट्स रिजर्व है, लोकसभा के अंदर शेड्यूल ट्राइब की कितनी सीट्स रिजर्व है, तो याद रखिएगा आपको नंबर्स पता होने चाहिए। और इस रिजर्वेशन को बार बार 10 साल के लिए बढ़ाया जा रहा है। इस बार 104th कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2019 के थ्रू इस रिजर्वेशन को 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया और कब तक कर दिया गया है? 2030 तक कर दिया गया है। बट एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का जो रिजर्वेशन था उसे भी 10-10 साल के लिए बढ़ा रहे थे, बट उसे इस बार नहीं बढ़ाया गया। इस अमेंडमेंट में सिर्फ किसकी बात की गई है? एस टी एस सी के रिजर्वेशन को 10 साल बढ़ाने की बात की गई है। इसलिए कहा जा रहा है कि एंग्लो इंडियन के रिजर्वेशन कम्युनिटी का जो रिजर्वेशन है उसे हटा दिया गया। बट याद रखिएगा संविधान से नहीं हटाया उस चीज को, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आगे हम बात करते हैं। अगला जो पॉइंट है, हमने यहाँ पर polity first past the post system के बारे में देख लिया था। इसके बाद अब टेन्योर कितना होता है लोकसभा का? ये लोकसभा एक बार जब बन जाती है तो उसका टेन्योर कितना होता है, कितने साल तक वो बनी रहती है? काफी आसान क्वेश्चन है। एक बार जब इलेक्शंस होते हैं, हम सभी जानते हैं कि एक बार अगर इलेक्शन हुए तो आने वाली सरकार फिर अगले पांच साल तक चलती है। जो सरकार है वो पांच साल तक अपना काम करती है। तो पहली बात, Lok Sabha is subjected to dissolution, ये हाउस डिसॉल्व हो जाता है। कब डिसॉल्व हो जाता है? हर पांच साल में डिसॉल्व हो जाता है, जिसे कहा जाता है ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन। ऑटोमेटिकली वो डिसॉल्व हो जाएगा। पांच साल हुए और ऑटोमेटिकली फिर वापस से चुनाव हो जाता है। जैसे 2019 के अंदर अभी चुनाव हुए थे, अब अगले चुनाव कब होने वाले? अगले चुनाव होने वाले 2024 के अंदर, मतलब पांच साल में चुनाव होने वाले। बट क्या इसके बीच में भी लोकसभा डिसॉल्व हो सकती है? हाँ, हो सकती है। इसके बीच में भी लोकसभा डिसॉल्व हो सकती है और देश के राष्ट्रपति प्रेसिडेंट जो है वो इसको डिसॉल्व करते हैं। क्यों करते हैं? इसकी कई सारी कंडीशंस होती है। जैसे एग्जांपल की बात करें, एक कंडीशन हम यहां पर लेते हैं, लोकसभा के अंदर किस पार्टी की सरकार होती है? लोकसभा के अंदर उस पार्टी की सरकार होती है जो पार्टी मेजोरिटी के अंदर है। हालांकि हमारे यहाँ पर मल्टी पार्टी सिस्टम है, बट इस एग्जाम्पल के अंदर हम समझते हैं कि हमारे देश में मान लीजिए दो ही पार्टी है, एक पार्टी ए है और एक पार्टी बी है। पार्टी ए के पास 60 सीट्स है, टोटल नंबर ऑफ सीट्स अगर 100 है तो पार्टी ए के पास 60 सीट्स है और पार्टी बी के पास बची हुई 40 सीट्स है। मतलब कौन सी पार्टी मेजॉरिटी के अंदर है? जो पार्टी मेजॉरिटी के अंदर है वो पार्टी है पार्टी ए। मतलब जो पार्टी भी मेजॉरिटी में होती है उसी की सरकार हमारे देश में होती है, उसी की गवर्नमेंट हमारे देश में होती है और वो सरकार पांच साल तक चलती है। बट मान लीजिए कि तीन साल के बाद ही, पांच साल से पहले ही तीन साल के बाद ये होता है कि जो साठ लोग जो पार्टी ए के अंदर थे, जो साठ सीट पार्टी ए की थी, उस सिक्सटी में से जो थर्टी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो पार्टी ए के काम से संतुष्ट नहीं है। उन्हें नहीं लग रहा कि उनकी पार्टी उन्हें सपोर्ट कर रही है या उनके काम बात को मान रही है, जिस काम के लिए वो इस पार्टी के अंदर आए थे वो काम नहीं वो कर पा रहे हैं, तो वो इस पार्टी से हटना चाहते हैं और बेसिकली वो दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, दूसरी पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं या दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं। जैसे कि अभी कुछ कंडीशंस महाराष्ट्र के अंदर हुई थी, इससे पहले मध्य प्रदेश में भी ये कंडीशन हुई थी। अब ऐसी कंडीशन के अंदर होता यह है कि जो पार्टी है जो सत्ता के अंदर है उसके पास अब मेजोरिटी नहीं रही, क्योंकि 30 मेंबर तो इन्हें ज्वाइन कर रहे हैं, इनके पास टोटल मेंबर्स कितने हो गए हैं, 70 मेंबर्स हो गए। तो ऐसी कंडीशन के अंदर यहाँ पर इस पार्टी पे इन्हें अपना एक कॉन्फिडेंस प्रूफ करना होता है, इन्हें मेजोरिटी प्रूफ करनी होती है, एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जाता है जिस पे वोटिंग होती है और पता लगता है कि हाँ पार्टी के पास अभी भी इनके मेंबर्स का कॉन्फिडेंस है या नहीं है। अगर नहीं होता है तो ऐसी कंडीशन में अगर इस पार्टी की सीट्स कम हो गई है, सिर्फ 30 ही बची है, तो फिर इस पार्टी को सत्ता से हटना होगा और इसे डिसॉल्व कर दिया जाता है। तो ये कंडीशन, इसके अलावा भी दूसरी कंडीशंस होती है, बट ये एक नॉर्मल कंडीशन है। पर याद रखिएगा हमारे देश में मल्टी पार्टी सिस्टम है, दो पार्टीज तो है नहीं, बहुत सारी पार्टी है, इसलिए आपने देखा होगा कि मिली जुली सरकार होती है। मान लीजिए तीन पार्टीज हैं ए बी सी, कोई पार्टी अगर मेजोरिटी में नहीं है तो दो पार्टीज मिलकर अपनी सरकार बना लेती है। तो ज्वाइंट पार्टी सिस्टम भी हमारे यहाँ पर है, मिली जुली सरकार भी यहाँ पर है, डबल इंजन सरकार भी जिसे कहा जाता है। आगे बात करेंगे हम जब इलेक्शंस पढ़ेंगे, पॉलिटिकल पार्टीज पढ़ेंगे, बट आप याद रखिएगा कि ये जो पांच साल है वो ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन है जब ऐसी कोई कंडीशन ना आए, मतलब लोकसभा के अंदर मेजोरिटी अगर किसी पार्टी के पास है तो फिर वो मैक्सिमम पांच साल तक यहां पर रह सकती है। टेन्योर जो है वो मैक्सिमम पांच साल यहां पर होता है। इसके बाद हम बात करेंगे कि क्या ये टेन्योर कभी बढ़ाया नहीं जा सकता, ये टेन्योर बढ़ जाता है अगर देश में नेशनल इमरजेंसी लगी है। नेशनल इमरजेंसी की मैं बात कर रहा हूं आर्टिकल 352 राष्ट्रीय आपातकाल की बात करता है। तीन मेजर कंडीशंस होती है जिसकी अगर देश में नेशनल इमरजेंसी लगी है, देश में राष्ट्रीय आपातकाल लगा है, तो ऐसे टाइम पर लोकसभा का जो कार्यकाल है वो एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। बट जैसी नेशनल इमरजेंसी हट जाती है तो फिर छह महीने के अंदर अंदर ये चुनाव करवाने होंगे, छह महीने से ज्यादा फिर रह नहीं सकता है, जो टेन्योर है वो छह महीने से ज्यादा नहीं रह सकता, ये भी कंडीशन होती है। इसके अलावा अगर बात की जाए कि हमारे देश में इमरजेंसी के टाइम पर एक संशोधन किया गया था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976, जिसे लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है। इस अमेंडमेंट के द्वारा जो लोकसभा का कार्यकाल है उसे बढ़ा दिया गया था। इस लोकसभा के कार्यकाल को पांच साल से बढ़ा के छह साल कर दिया गया था। किसके द्वारा किया गया था, क्वेश्चन पूछा गया है, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 के द्वारा। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जो लोकसभा का कार्यकाल है उसकी अवधि एक साल बढ़ा दी गई थी और उस कार्यकाल को यहां पर कर दिया गया था छह साल। बट उसके बाद फिर से एक अमेंडमेंट किया जाता है, वो अमेंडमेंट होता है हमारा फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, जो चौवालीसवां संविधान संशोधन जो कि 1978 में आता है, और वापस से ये जो छह साल थे उसे वापस से कम करके पांच साल कर दिया जाता है। तो ये दो अमेंडमेंट्स याद रखिएगा। देखिए मैंने आपको पहले ही कहा था लेक्चर शुरू होने से पहले कि बहुत सारे अमेंडमेंट्स के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और उनके बारे में आपने कुछ अमेंडमेंट्स के बारे में सुना होगा, कुछ के बारे में नहीं सुना होगा। तो अगर नहीं सुना है तो ये सही मौका है, आपने अब सुन लिया है, इसे नोट कर लीजिए क्योंकि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लोकसभा के मेंबर बनने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, सारी चीजें हम बात की जाए तो आर्टिकल 84 सबसे पहले तो इसकी बात करता है।
यहां पर पहला पॉइंट जो कि काफी इंपॉर्टेंट और काफी आसान भी है, जो भी व्यक्ति लोकसभा का मेंबर बनना चाह रहा है, चुनाव लड़ना चाह रहा है, सबसे पहले उसे भारत का नागरिक होना जरूरी है। यहां पर यह कहीं नहीं लिखा होता है कि he should be born in India, उसे भारत में जन्म लेना जरूरी है। जन्म लेना जरूरी नहीं होता है। यहां पर सीधी सी बात है कि उस व्यक्ति को भारत का नागरिक होना जरूरी है। इसके अलावा जो उम्र है वो 25 साल होनी चाहिए, 25 या 25 प्लस उम्र यहां पर उस व्यक्ति की होनी चाहिए जो कि लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहता है। 25 साल से कम उम्र का कोई व्यक्ति है वो लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ सकता है। अब यहां से क्वेश्चन बना था, थोड़ा सा घुमा के पूछा गया था कि हमारे देश में प्रधानमंत्री बनने की उम्र क्या है। अब देखिए, डायरेक्टली प्रधानमंत्री बनने की कोई उम्र डिसाइड नहीं की गई है, बट हम सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री लोकसभा के अंदर जो पार्टी मेजॉरिटी में होती है उन्हीं के लीडर्स होते हैं। उन्हीं के लीडर अगर हैं तो लोकसभा के अंदर चुनाव लड़ने के लिए जो मिनिमम एज है वो कितनी है, 25 हो गई है। तो इनडायरेक्टली देश में प्रधानमंत्री बनने के लिए भी जो मिनिमम एज है वो कितनी हो जाती है, वो यहाँ पर हो जाती है 25। तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट होते हैं उन्हें उनके जो पद की शपथ दिलाते हैं वो हमारे देश के राष्ट्रपति दिलाते हैं, प्रेसिडेंट दिलाते हैं। और अगर प्रेसिडेंट नहीं है या प्रेसिडेंट चाहे तो प्रेसिडेंट रिकमेंड करते हैं किसी दूसरे पर्सन को, ओके, प्रेसिडेंट और मेंबर अपॉइंटेड बाय हिम, और वो किसी भी मेंबर को जो उन्हें जो उन्हें ठीक लगे उस मेंबर को थ्रू वो पावर दे देते हैं कि आप इन्हें शपथ दिला सकते हैं। तो याद रखिएगा, प्रेसिडेंट और मेंबर अपॉइंटेड बाय हिम। तो ये एक छोटी सी इंपॉर्टेंट सी चीज है, इस स्लाइड में इस पॉइंट को हमने जाना है। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट हम जानते हैं कि दूसरा पॉइंट यहां पर क्या है। अब प्रश्न ये है कि किसी लोकसभा की मेंबर की सीट्स को कैसे छीना जा सकता है, मतलब उसकी सीट का लॉस कैसे हो सकता है। लेकिन इसकी कई सारी कंडीशंस है। पहली बात, अगर कोई व्यक्ति अनसाउंड माइंड का है, मतलब वो दिमागी रूप से ठीक नहीं है, तो पहली बात वो चुनाव नहीं लड़ सकता। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड करता है, किसी ऐसे पद को होल्ड करता है जिसे लाभ का पद कहा जाता है, जिस पर रहकर वो किसी दूसरे को लाभ पहुंचा सकता है, तो फिर वो लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ सकता, उससे उस होल्ड के, उस प्रॉफिट के पद को छोड़ना पड़ेगा। इसके अलावा अगर बात की जाए कि अगर उसे रेजिग्नेशन देना है, आगे से कोई व्यक्ति मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन चुका है, उसे रिजाइन देना है, तो जो भी हाउस के जो सभापति होते हैं, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, वो अपना रेजिग्नेशन उन्हें दे सकता है। हालांकि ये डिपेंड करेगा उस प्रिसाइडिंग ऑफिसर के ऊपर, सभापति के ऊपर डिपेंड करता है कि वो रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते, मजबूर नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसे कहा जाता है ड्यूल मेंबरशिप। अब ये ड्यूल मेंबरशिप क्या होता है, एक एक करके हम समझते हैं। मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जो लोकसभा राज्यसभा दोनों के लिए चुन लिया गया है, दोनों के लिए इलेक्शंस उसने लड़े और दोनों के लिए वो दोनों हाउस के लिए चुन लिया गया है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर उसे 10 दिन के अंदर बताना होगा कि वो कौन सी सीट होल्ड करना चाहता है, वो लोकसभा की सीट पे बने रहना चाहता है या राज्यसभा की सीट पे बने रहना चाहता है। अगर 10 दिन के अंदर उसने नहीं बताया तो उनकी राज्यसभा की सीट जो है वो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाती है।
इसी तरीके से अगर कोई व्यक्ति किसी भी हाउस में दो सीट्स पे चुन लिया गया है, ऐसा होता है, आपने देखा होगा कई जो हमारे सांसद होते हैं वो दो सीट से चुनाव लड़ते हैं, तो अगर कोई भी सांसद दो सीट से चुनाव लड़ रहा है तो उसे वॉलंटरी बताना होगा कि वो किस सीट से लोकसभा में आना चाहता है। ये नहीं किया जा सकता कि दोनों सीट से वो लोकसभा के अंदर आ रहा है, किस सीट से, एक सीट से वो लोकसभा में आ सकता है, तो किस सीट से वो लोकसभा में आना चाह रहा है वो उन्हें बताना होगा, अदरवाइज दोनों सीट्स डिसॉल्व हो जाती है। अब कंडीशन अगर ये बनती है कि स्टेट असेंबली का भी वो मेंबर बन जाए, ध्यान से सुनिएगा, कोई व्यक्ति है जो स्टेट असेंबली का मेंबर भी बन गया है और यहां पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी बन गया है, सेंट्रल का भी मेंबर बन गया है, राज्यसभा लोकसभा का मेंबर भी बन गया है, तो चौदह दिनों के अंदर उस पर्सन को यहां पर बताना होता है, अदरवाइज जो पार्लियामेंट की उसकी सीट है, जो संसद की सीट है, जो सेंट्रल की सीट है, वो सीट उसकी वैकेंट यहां पर हो जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिनको आपको ध्यान में रखना ही होगा। इसके बाद अगर कोई पर्सन साठ दिनों तक, अगर कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट साठ दिनों तक बिना किसी सूचना के अनुपस्थित है तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी उनकी जो सीट है वो वेकेंट हो जाती है। देखिए साठ दिन वाला जो रूल है वो काफी ज्यादा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। अब एक और कंडीशन इसके अंदर होती है कि अगर किसी सदस्य को संसद के एक सदन का सदस्य चुन लिया गया है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट उसको चुन लिया गया है लोकसभा का, और ऑलरेडी वो राज्यसभा के मान लीजिए मेंबर है, तो उनको अपनी प्रेफरेंस बतानी होगी, नहीं तो उनकी जो पहले वाली सीट है वो चली जाती है, जो पहली सीट थी उनकी वो चली जाएगी। तो ये कुछ कंडीशंस हैं, हालांकि इस पे क्वेश्चंस एग्जैक्टली नहीं पूछे जाते हैं बट पूछे जा सकते हैं क्योंकि एग्जामिनेशन यूपीएससी ले रहा है। अब इसके बाद हर पार्लियामेंट के अंदर, मैं पर्टिकुलरली लोकसभा की ही बात करूंगा यहां पर, ताकि क्योंकि अभी हम लोकसभा पढ़ रहे हैं तो उसी के एग्जाम्पल से समझते हैं। लोकसभा के अंदर एक होते हैं लीडर ऑफ द हाउस, जो कि जनरली हमारे देश के प्रधानमंत्री जी होते हैं। हालांकि लीडर ऑफ द हाउस वो पर्सन होता है जो कि मेजर, जो कि पॉलिटिकल पार्टी जिसके पास सबसे ज्यादा सीट्स है, जो पॉलिटिकल पार्टी मेजॉरिटी में, उसका लीडर होता है। अब हमारे देश में जो मेजॉरिटी पार्टी के लीडर होते हैं जनरली वही हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। तो जो लीडर ऑफ द हाउस है वो हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं, जनरली मैं बात कर रहा हूं, एग्जैक्टली ऐसा होता नहीं है। इसी तरीके से अपोजिशन के अंदर जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, अपोजिशन के अंदर भी पॉलिटिकल पार्टी होगी जिसके पास सबसे ज्यादा सीट्स होगी, जो पार्टी जीती है उसके बाद, तो उसका जो मेंबर होता है, उसका जो लीडर होता है, उसे कहा जाता है लीडर ऑफ अपोजिशन। हालांकि लीडर ऑफ अपोजिशन कई बार अलग-अलग चेंज भी होते रहते हैं और ये डिपेंड करता है उस पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर जो कि अपोजिशन के अंदर है कि वो लीडर ऑफ द हाउस या leader of the opposition, basically बात करूंगा, हाउस तो जीतने वाली पार्टी के होते हैं, कि वो लीडर ऑफ द अपोजिशन किससे बना रही है वो उस पार्टी के ऊपर डिपेंड करता है। पर इसके लिए कंडीशन है, देखिए जिस भी पार्टी का कोई person leader of the opposition बनाया जाता है उस पार्टी के पास कम से कम वन टेंथ सीट्स होनी ही चाहिए। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है कि जो total strength of the house है उसकी वन टेंथ सीट्स अगर किसी पार्टी के पास होगी तभी उस पॉलिटिकल पार्टी के पर्सन को leader of the opposition recognise किया जाएगा। जैसे एग्जांपल की बात कीजिए, मान ली लोकसभा के अंदर अगर टोटल हंड्रेड सीट्स है तो जो लीडर ऑफ द अपोजिशन बनना चाहता है उस पॉलिटिकल पार्टी के पास कम से कम दस सीट्स होना जरूरी है। ठीक है, आज के टाइम की अगर मैं बात करूं तो आज कोई भी लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पास, अपोजिशन की बात कर रहा हूं मैं, किसी भी अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी के पास दस परसेंट सीट्स नहीं है। यही वो रीजन है, याद रखिएगा, दस परसेंट सीट्स नहीं है, नॉट लेस देन टेन परसेंट, दस प्रतिशत से कम नहीं होना चाहिए। टेन परसेंट होगी तो भी चल जाएगा, पर दस परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। और आज के टाइम पे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पास टेन परसेंट सीट्स नहीं है। दैट्स वाई आज कोई भी लीडर ऑफ अपोजिशन यहां पर नहीं है। इसके बाद अगर हम बात की जाए कि हमारे संविधान के अंदर हालांकि लीडर ऑफ अपोजिशन को कहीं भी मेंशन नहीं किया गया है, संविधान में कहीं नहीं लिखा है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन होगा, पर ये होते हैं, क्लियर है। इनका काम क्या होता है? देखिए, अपोजिशन पार्टी का मेजरली काम क्या होता है कि सरकार के ऊपर एक प्रेशर बना के रखना। अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जीत चुकी है, अगर वो अपने मन से काम करेगी, वो किसी की बात नहीं सुनेगी, जनता का ख्याल नहीं रखेगी, तो फिर डेमोक्रेसी का कोई मतलब नहीं रहता है। तो बेसिकली जो लीडर ऑफ द अपोजिशन होते हैं या जो अपोजिशन पार्टीज होती हैं, उनका मेजरली काम ये होता है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टी सत्ता के अंदर है उनके ऊपर एक प्रेशर बना के रखना ताकि वो अपना काम सही तरीके से करें। जब भी कोई पॉलिसीज बनाई जाती है, बिल बनाए जाते हैं, उस पर सवाल करें, जवाब करें। अगर गवर्नमेंट का कोई फेलियर है तो एक प्रेशर बना के रखें ताकि सरकार दबाव में हमेशा रहे और सही काम करने के लिए मजबूर हो जाए। ये भी एक रीजन होता है, इसलिए कहा जाता है कि एक अच्छे अपोजिशन का होना भी बहुत जरूरी है, जैसे कि एक अच्छी पार्टी का होना बहुत जरूरी होता है किसी ऐसे देश के लिए जो कि प्रगति करना चाहता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। आगे अगर बात की जाए तो आगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स सबसे इंपॉर्टेंट काउंसिल होती है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर मेजरली तीन मिनिस्टर्स आते हैं। इसमें हमारे सबसे पहले होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स, दूसरे होते हैं हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स की बात की जाती है, और तीसरे होते हैं हमारे डिप्टी मिनिस्टर। देखिए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर अगर जब आप देखते हैं तो जितनी भी मेजर पॉलिसीज बनाई जाती हैं, जितनी भी मेजर पॉलिसीज प्रेजेंट की जाती है, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के थ्रू ही प्रेजेंट की जाती है। इस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जो सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स होते हैं वो होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स। जैसे हमारे डिफेंस मिनिस्टर की बात कर ली जाए, फाइनेंस मिनिस्टर की बात कर ली जाए, इसके अलावा अगर हम एनवायरमेंट मिनिस्टर की बात कर ली जाए, तो ये सारे जो मिनिस्टर्स होते हैं ये सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, तो यहां पर अगर कैबिनेट मिनिस्टर्स की हम बात करें, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स की बात करें, डिप्टी मिनिस्टर्स की बात करें, तो इस पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के जो हेड होते हैं सेंट्रल के अंदर, इस पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के जो हेड होते हैं वो होते हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री। इसीलिए कहा जाता है कि जो रियल पावर है हमारे देश में पॉलिसीज मेकिंग को लेकर या पॉलिसी बनाने को लेकर, कानून बनाने को लेकर, वो देश के प्रधानमंत्री के पास है। बिकॉज जब आप देखेंगे कि देश के अंदर जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स है, जैसे डिफेंस का सेक्टर है, डिफेंस के सेक्टर के हेड कौन है? हमारे डिफेंस मिनिस्टर है। अब डिफेंस मिनिस्टर है, कैबिनेट मिनिस्टर है। जितने भी डिफेंस से रिलेटेड कानून बनाए जा रहे हैं, किसी बिल को लेकर आना है, जैसे कि अगर बात की जाए कि नए वेपन्स को परचेस करना है या जो भी चीज़ें करनी है, उसके लिए जो चीज़ें, जो पर्सन जिम्मेदार होगा यहाँ पर वो कौन होंगे? हमारे डिफेंस मिनिस्टर होते हैं। और इस पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के जो हेड है वो कौन होते हैं? हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। तो बेसिकली जो कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं उनको बड़े बड़े सेक्टर्स दिए जाते हैं, जैसे पूरा फाइनेंस का सेक्टर फाइनेंस मिनिस्टर के पास होता है, पूरे रेलवे का सेक्टर रेलवे मिनिस्टर के पास होता है, पूरा का पूरा डिफेंस का सेक्टर डिफेंस मिनिस्टर के पास होता है। और इस पूरे कैबिनेट के, ध्यान से सुनिएगा, इस पूरे कैबिनेट के जो हेड होते हैं वो होते हैं हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया। अब ये लिखा कहाँ है? क्या संविधान में ये चीज कहीं लिखी है? जी हाँ, ये चीज लिखी है संविधान के अंदर। आप अगर बात करेंगे आर्टिकल 74 की बात करें, आर्टिकल 74 क्या कह रहा है, मैं चाहता हूं कि आप ध्यान से सुनिए। There shall be a council of minister with the prime minister at the head. सीधा सीधा लिखा है कि एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी। आर्टिकल 74 सीधा सीधा यह कहता है कि हमारे देश में पार्लियामेंट के अंदर एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी जिसके हेड होंगे हमारे देश के प्रधानमंत्री। सीधी सीधी ये बात की गई है। और इसके बाद एक और चीज कही गई है, to aid and advise the president. और ये पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर प्रेसिडेंट को एडवाइस देगी, प्रेसिडेंट को सलाह देगी। और बेसिकली हमारे जो प्रेसिडेंट है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस पे काम करेंगे। दैट्स वाई कहा जाता है कि जो प्रेसिडेंट है उनके पास ज्यादा पावर नहीं है। जो रियल पावर है हमारा वो किसके पास है? देश के प्रधानमंत्री के पास है। वो किस लिए? बिकॉज आर्टिकल 74 डायरेक्टली ये कह देता है कि जो हमारे देश के राष्ट्रपति है, जो प्रेसिडेंट है, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस पे काम करेंगे। और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड कौन है? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड है प्रधानमंत्री जी। प्रधानमंत्री के एडवाइस पर पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर काम करती है। तो दैट्स वाई हमारे देश में जो प्रधानमंत्री हैं वो पद बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा पावरफुल भी है। दैट्स वाई हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं उन्हें रियल हेड कहा जाता है। इसके बाद आर्टिकल 75 भी काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें काफी सारे पॉइंट लिखे गए हैं। देखिए सबसे पहली बात, the prime minister shall be appointed by the president. Directly question बनता है कि देश में प्रधानमंत्री जी को अपॉइंट कौन करता है। याद रखिएगा प्रधानमंत्री जी इलेक्ट नहीं होते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और एक कंफ्यूजन भी होता है कि क्या देश के प्रधानमंत्री इलेक्ट होते? नहीं, इलेक्ट नहीं हो रहे हैं। ऐसा नहीं हुआ था कि देश के प्रधानमंत्री जी के पद के लिए डायरेक्टली एक चुनाव हुआ है, कैंडिडेट्स खड़े हुए हैं और हम लोग डायरेक्टली जाके अगला देश का प्रधानमंत्री कौन होगा उसके लिए वोट डाल रहे हैं। ये नहीं होता है। जो भी पॉलिटिकल पार्टी मेजोरिटी में होती है वही अपने में से एक पर्सन को चुनती है और उन्हीं पर्सन को अपॉइंट किया जाता है एज अ देश का प्रधानमंत्री। तो याद रखिएगा, और इन्हें अपॉइंट कौन करते हैं? हमारे देश के प्रेसिडेंट करते हैं। इसके अलावा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के जो अदर मिनिस्टर्स हैं उन्हें अपॉइंट कौन करता है? उन्हें अपॉइंट भी प्रेसिडेंट ही करते हैं। बट यहां पर एक चीज डायरेक्टली लिखी है, on the advice of the prime minister, मतलब देश के प्रधानमंत्री के एडवाइस के ऊपर अदर मिनिस्टर्स को अपॉइंट किया जाता है। पहली बात ये याद रखिएगा कि जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं वो मिनिस्टर्स नहीं होते, वो सारे के सारे मंत्री नहीं होते, वो सारे के सारे मिनिस्टर्स नहीं होते। मिनिस्टर्स कौन होते हैं? Only the member of the council of ministers. इसलिए तो कहा जा रहा है इसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, इसके अंदर जो लोग हैं वही मिनिस्टर होते हैं। अब यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो अदर मिनिस्टर्स हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर जिनको भी मिनिस्टर का पद दिया गया है, फिर चाहे वो कैबिनेट मिनिस्टर्स हो, डिप्टी मिनिस्टर्स हो, उनको अपॉइंट कौन कर रहे हैं? प्रेसिडेंट ही करते हैं। पर किसकी एड एंड एडवाइस पे कर रहे हैं? देश के प्रधानमंत्री की एड एंड एडवाइस पे करते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका सीधा सीधा मतलब है कि देश के प्रधानमंत्री जिसे चाहें उसे, ध्यान से सुनिएगा, अपनी पार्टी के अंदर से दूसरी पार्टी के अंदर से जिसे चाहें उसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर कोई भी पद दे सकते हैं। प्रेसिडेंट मना नहीं कर सकते, प्रेसिडेंट पूछेंगे नहीं कि आप इन्हें डिफेंस मिनिस्टर क्यों बना रहे हैं, मैं इन्हें अपॉइंट नहीं करूंगा, नहीं, ये पूरा का पूरा डिसीजन जो है वो किसका होता है? वो देश के प्रधानमंत्री जी का होता है। इसीलिए आपने देखा है कि अभी कुछ समय पहले हमारी जो पूरी कैबिनेट थी उसको रीशफल किया गया था, क्योंकि ये जो पावर है ये किसके पास है? ये देश के प्रधानमंत्री जी के पास होता है। क्लियर है? इसके बाद इसका दूसरा पॉइंट ये कहता है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होती है लोकसभा के लिए, हाउस ऑफ द पीपल के लिए। ये पॉइंट बहुत सारे एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है, डायरेक्टली क्वेश्चन आता है कि council of ministers is collectively responsible to Lok Sabha, Rajya Sabha, people. आपको याद रखना है आर्टिकल 75 ने डायरेक्टली ये चीज कही है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है वो डायरेक्टली लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होती है, हाउस ऑफ पीपल के लिए जिम्मेदार होती है। इसके बाद a minister who for any period of 6 consecutive months is not a member of either house or parliament shall be the expiration of that period cease to be minister. देखिए सीधी सीधी बात यहां पर यह कही गई है कि अगर कोई व्यक्ति पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है तो उस व्यक्ति को 6 महीने के अंदर अपनी मेंबरशिप प्रूफ करनी पड़ेगी। अगर इनडायरेक्टली बात करूं तो ऐसा कोई व्यक्ति जिसने चुनाव नहीं लड़ा है, जो पार्लियामेंट का मेंबर नहीं है, वो भी 6 महीने तक पार्लियामेंट का मेंबर बना रह सकता है और इन 6 महीनों के अंदर उसको अपनी मेंबरशिप प्रूफ करनी पड़ेगी। ये भी चीज आर्टिकल 75 के अंदर कही है। इसके बाद एक काफी important point, the total number of ministers. यहां पर बात की जा रही है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में जितने भी लोग होंगे, the total number of ministers including the prime minister, किसको इंक्लूड करके? प्राइम मिनिस्टर को इंक्लूड करके, including the prime minister in the council of ministers shall not exceed 15%। ध्यान से सुनिएगा, shall not exceed 15% of the total members of the of the total number of the members of the house of the people. House of the people मतलब लोकसभा। सीधा सीधा अगर बात की जाए कि जो हमारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर जितने भी मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग हमारे देश के प्रधानमंत्री, तो उनका जो टोटल नंबर है कि वो 10 है, 15 है, 20 है, 50 है, वो टोटल नंबर लोकसभा की सीट्स के 15% से ज्यादा नहीं हो सकता है। ये चीज डायरेक्टली कह दी गई है, हालांकि ये चीज शुरुआत में नहीं थी, इसे ऐड किया गया है एक संविधान संशोधन के द्वारा, और वो संविधान संशोधन है ninety first constitution amendment act 2003, 2003 का इक्यानवा संविधान संशोधन के द्वारा ये चीज कही गई थी कि जो total number of members of the house of the people है उसके 15% से ज्यादा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का नंबर नहीं हो सकता है। प्लस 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 याद रखिएगा including the prime minister, prime minister भी उसमें इंक्लूड होंगे, याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला, अब यहां पर हम बात करते हैं कोरम की। कोरम कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, हालांकि ये पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग के अंदर आता है, जो कि इसके बाद वाले लेक्चर में हम करेंगे, उस टाइम में आपको और डिटेल में बताऊंगा। कोरम का मतलब होता है हिंदी में गणपूर्ति। अब किसी भी मीटिंग को स्टार्ट करने के लिए कितने नंबर ऑफ मेंबर्स का होना जरूरी है, कितने लोग आएंगे तो कोई मीटिंग स्टार्ट होगी। ये कुछ इस तरीके का है कि आपके स्कूल में 100 स्टूडेंट्स हैं, अब कितने स्टूडेंट आएंगे तो क्लास स्टार्ट होगी, कब से मीटिंग स्टार्ट होगी, कितने स्टूडेंट्स के आने पर ही हम मीटिंग को स्टार्ट करेंगे, कुछ इस तरीके का है। तो आर्टिकल 100 आर्टिकल याद रखिएगा, आर्टिकल 100 कोरम के बारे में बताता है, ठीक है, आर्टिकल 100 कोरम के बारे में बताता है और ये कहता है कि वन बाय टेंथ मेंबर्स का होना जरूरी है। मतलब मान लीजिए अगर 100 मेंबर्स है लोकसभा के अंदर तो 10 मेंबर्स का होना जरूरी है, तभी मीटिंग स्टार्ट की जाएगी। गणपूर्ति, कोरम, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, आर्टिकल पूछते हैं कितना है, वन बाय टेन है, याद रखना वन बाय टेन अभी और किसका था, मेंबर ऑफ अपोजिशन बनने के लिए भी, लीडर ऑफ अपोजिशन बनने के लिए भी ये चीज थी। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इन चीजों को आपको याद रखना है। अगला स्लाइड हम देखते हैं। ओके, अब बात की जाए लोकसभा के स्पीकर की। आर्टिकल 93 लोकसभा के स्पीकर के बारे में भी बात करता है और लोकसभा के डिप्टी स्पीकर के बारे में भी बात करता है। लोकसभा के स्पीकर लोकसभा के प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं। डे टू डे जो भी प्रोसीडिंग्स चल रही है वो उनको रेगुलेट करते हैं। लोकसभा के अंदर नियम कायदे के साथ लोकसभा चल रही है या नहीं चल रही है वो चीज देखते हैं। लोकसभा का डेकोरम मेंटेन करके रखते हैं। अगर किसी मेंबर को पनिशमेंट देना है तो पनिशमेंट भी देते हैं। और लोकसभा की कार्रवाई जितनी भी चीजें चल रही है वो प्रोसीजर ठीक ढंग से चल रही है या नहीं चल रही है, कानून के अकॉर्डिंग चल रही है या नहीं चल रही है, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चल रही है नहीं चल रही है, उन सभी का ध्यान रखते हैं। अभी बात की जाए तो अभी हमारे देश में 17वीं लोकसभा है और 17वीं लोकसभा के जो स्पीकर हैं वो कौन है, ओम बिरला जी हैं, जो कि राजस्थान से, याद रखिएगा। अब the speaker is the constitutional and ceremonial head of the house. Ceremonial head, real head नहीं होते, सेरेमोनियल हेड है, क्योंकि रियल हेड कौन है बता चुका हूं मैं, प्रधानमंत्री जी हैं, सेरेमोनियल हेड होते हैं। अब क्या कोई भी बन जाता है, ये किसी को भी स्पीकर बना दिया जाता है? तो ऐसा नहीं होता। स्पीकर के भी इलेक्शंस होते हैं। स्पीकर के इलेक्शन की जो डेट है याद रखिएगा वो प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं कि किस डेट को स्पीकर का इलेक्शन होना है, और स्पीकर जो है हमारे इलेक्ट होते हैं। याद रखिएगा स्पीकर के इलेक्शन की डेट कौन डिसाइड कर रहा है, प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं, और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन की डेट जो है वो स्पीकर डिसाइड करते हैं। दोनों चीजें याद रखिएगा, काफी आसान है।
इसके बाद स्पीकर इलेक्ट होते हैं, मतलब जो लोकसभा के मेंबर्स, इसमें राज्यसभा के मेंबर्स पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। ऑब्वियसली बात है, जब स्पीकर लोकसभा के होते हैं तो जो मेंबर्स पार्टिसिपेट करने वाले हैं इनके इलेक्शन में वो भी लोकसभा के होंगे, तो लोकसभा के मेंबर इनके इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और अपने में से ही एक स्पीकर को चुन लिया जाता है। तो याद रखिएगा इनका जो टेन्योर होता है, जो कार्यकाल होता है, वो होता है पांच साल। क्या पांच साल से पहले भी ये चले जाते हैं? हाँ, हो जाता है ना, जैसा कि मैंने बताया ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन लोकसभा का पांच साल में होता है, पर उससे पहले हो गई तो। बट एक कंडीशन यहां पर है जो काफी इंपॉर्टेंट है, वो कंडीशन याद रखिएगा कि whenever the Lok Sabha is dissolved, automatically dissolve हो जाती है Lok Sabha, the speaker does not vacate his office and continues till the newly elected Lok Sabha meets. ये तब तक अपने पद पर बने रहते हैं जब तक कि नई लोकसभा पहली बार नहीं मिलती है। तो ये पद जो है वो तब तक नहीं छोड़ते हैं जब तक इलेक्शन हो जाते हैं और पहली लोकसभा नहीं मिलती है। हालांकि इस बीच में कोई सेशन तो होता नहीं है, ऐसा तो कोई चीज होती नहीं है, बट ये एक संविधान में चीज लिखी गई है, दैट्स वाई ये पता होना जरूरी है। अब क्या कोई व्यक्ति दो बार स्पीकर बन सकता है? क्या री इलेक्शन के लिए एलिजिबल होते हैं? बिल्कुल होते हैं, रीअपॉइंट किए जा सकते हैं, एलिजिबल होते हैं री इलेक्शन के लिए। तो ये कुछ पॉइंट्स है, याद रखिएगा। इसी तरीके से जो हमारे डिप्टी स्पीकर होते हैं वो भी आर्टिकल 93 के अंदर ही आते हैं, याद रखिएगा आर्टिकल 93 के अंदर ही आते हैं। और डिप्टी स्पीकर का भी इलेक्शन होता है, अपने मेंबर्स के अंदर से ही उन्हें चुनते हैं। अब थोड़े से इनके पावर की बात कर ली जाए, पावर की बात कर ली जाए तो सबसे पहला इनका पावर होता है कि हमारे जो स्पीकर होते हैं वो ज्वाइंट सिटिंग, जो कि आर्टिकल 108 के अंदर आती है, ज्वाइंट सिटिंग को हेड करते हैं। ज्वाइंट सिटिंग का मतलब ये होता है कि अगर किसी मुद्दे पर लोकसभा और राज्यसभा में तालमेल ना बैठे, हालांकि उसकी कुछ कंडीशंस होती हैं, वो हम पढ़ेंगे आगे जब हम प्रोसीडिंग्स पढ़ेंगे। अगर लोकसभा और राज्यसभा का तालमेल ना बैठे, ऐसे समय पर हमारे देश के जो राष्ट्रपति हैं वो समन करते हैं लोकसभा और राज्यसभा को, दोनों हाउसेस एक साथ मिलते हैं और इस टाइम पर जो इन दोनों हाउसेस को ही लीड करते हैं, जो प्रिसाइड करते हैं, वो कौन होते हैं? लोकसभा के स्पीकर होते हैं, ना कि हमारे देश के उपराष्ट्रपति होते हैं। उपराष्ट्रपति मैंने क्यों बोला? क्योंकि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं, ठीक है। प्रिसाइडिंग ऑफिसर राज्यसभा के कौन होते हैं? देश के उपराष्ट्रपति होते हैं। चलिए दूसरा, ये नॉर्मल कंडीशन में वोट नहीं देते हैं हमारे स्पीकर। नॉर्मल कंडीशन क्या होती है? कोई बिल आया है उस पर सारे मेंबर्स वोट दे रहे हैं तो वो भी वोट दे देते हैं। अब स्पीकर क्यों वोट देंगे? अरे स्पीकर भी तो किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर हैं। जैसे ओम बिरला जी अभी स्पीकर है हमारे, तो ओम बिरला जी बीजेपी के मेंबर हैं, तो यहां पर स्पीकर भी वोट देना चाहिए। पर स्पीकर नॉर्मल कंडीशन में वोट नहीं देते हैं कि कोई बिल आया सभी वोट दे रहे तो उन्होंने भी वोट दे दिया, ये नहीं होता है। स्पीकर सिर्फ एक कंडीशन के अंदर वोट देते हैं, जब वोट्स बराबर हो जाए। मान लीजिए लोकसभा में टोटल 101 मेंबर्स है, कोई बिल आता है, 50 मेंबर्स उस बिल के लिए एग्री होते हैं, 50 मेंबर्स उस बिल पे एग्री नहीं होते हैं। अब ये जो कंडीशन आती है कि दोनों वोट्स बराबर हो गए हैं, अब उनका वोट डिसाइड करेगा कि बिल पास होगा नहीं होगा, इस कंडीशन को कहा जाता है कास्टिंग वोट की कंडीशन। इस कंडीशन के अंदर ही वो अपना वोट देते हैं और उनके इस वोट को कहा जाता है कास्टिंग वोट या डिसाइडिंग वोट। डिसाइडिंग वोट क्यों है? बिकॉज उनका एक वोट डिसाइड कर देगा कि बिल पास होगा या नहीं होगा। नॉर्मल कंडीशन में नहीं देते हैं वो वोट, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ये भी पूछा गया कि क्या स्पीकर लोकसभा के मेंबर होते हैं? ऑब्वियसली स्पीकर लोकसभा के मेंबर होते हैं, ऐसा नहीं कि स्पीकर लोकसभा के मेंबर नहीं होते हैं, स्पीकर लोकसभा के मेंबर होते हैं, बट उनका जो वोट होता है वो डायरेक्टली नहीं देते, उनका वोट कास्टिंग वोट होता है। मतलब नॉर्मल कंडीशन में ना देके जब भी इस तरह की कंडीशन बनती है तभी वो अपना वोट देते हैं। इसके बाद it is the speaker who decide the question of disqualification of a member on the Lok Sabha arising in the grounds of the defection under the provisions of the 10th schedule. 10th schedule के अंदर दल बदल कानून को लेकर अगर किसी मेंबर के डिस्क्वालिफिकेशन का सवाल आता है तो अंतिम निर्णय जो होगा वो हमारे स्पीकर का होता है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद सिटिंग को अर्जन करने का अधिकार भी उनके पास होता है। तो स्पीकर के पास काफी सारे अधिकार हैं, पर एक जो बड़ा इंपॉर्टेंट राइट है उनका वो है मनी बिल को लेकर। मनी बिल जिसकी बात आर्टिकल 110 के अंदर की गई है, एक ऐसा बिल जिसमें मनी से रिलेटेड मैटर्स होते हैं, जैसे टैक्सेशन को बढ़ाना है, नया टैक्स इंपोज करना है, किसी टैक्स के रेट्स को कम करना है। तो मनी बिल, कोई बिल मनी बिल है या नहीं है, इसको डिसाइड करने का जो अंतिम अधिकार है, जो अंतिम पर्सन है जो बोल देगा कि हाँ ये money bill bill money bill है तो बिल मनी बिल होगा, जो ये बोल देंगे कि बिल मनी बिल नहीं है तो मनी बिल नहीं होगा। ये अधिकार किसको है? ये सिर्फ और सिर्फ हमारे देश के स्पीकर को है। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रखिएगा। आगे बात करते हैं अब स्पीकर का रिमूवल कैसे किया जाता है। हालांकि ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना डिटेल में नहीं पूछा जाता है, बट स्टिल आप एक प्रोसेस को समझ लीजिए। स्पीकर, सबसे पहली बात, अगर उन्हें रेजिग्नेशन देना है खुद से तो स्पीकर अपना रेजिग्नेशन किसको देते हैं? डिप्टी स्पीकर को देते हैं। नोट कर लीजिए, पूछा जाता है स्पीकर अपना रेजिग्नेशन देते हैं डिप्टी स्पीकर को और डिप्टी स्पीकर अपना रेजिग्नेशन देते हैं स्पीकर को। ये वाइस वर्सा चीजें चल रही हैं, ओके, याद रखिएगा। जैसे प्रेसिडेंट अपना रेजिग्नेशन देते हैं वाइस प्रेसिडेंट को और वाइस प्रेसिडेंट अपना रेजिग्नेशन देते हैं प्रेसिडेंट को, वैसे ही स्पीकर अपना रेजिग्नेशन देते हैं डिप्टी स्पीकर को और डिप्टी स्पीकर अपना रेजिग्नेशन देते हैं स्पीकर को। इसके बाद 14 दिन का नोटिस इन्हें दिया जाता है, 50 मेंबर्स का सपोर्ट होना चाहिए इस तरह के रेजोल्यूशन के ऊपर, तभी उस पर डिस्कस किया जाएगा और उसके बाद एक वोटिंग इसमें कराई जाएगी। Okay, the house can remove the speaker through a resolution pass by an effective majority, which means more than 50% of the total strength of the house to vote for the removing the speaker. Effective majority के थ्रू वोट करवाया जाता है ना। क्या होती है इफेक्टिव मेजोरिटी, हम बात करेंगे आगे। Simple majority, absolute majority, effective majority, तीनों के ऊपर हम आगे बात करेंगे। ये याद रखिएगा, स्पीकर की तरह डिप्टी स्पीकर के बारे में भी हम बात करते हैं। 93 डिप्टी स्पीकर की बात करता है। डिप्टी स्पीकर भी उनके मेंबर्स में से ही चुना जाता है। इनका काम क्या होता है बेसिकली?
जब भी स्पीकर नहीं है, स्पीकर की अनुपस्थिति में एज अ स्पीकर ये काम करते हैं और जनरली स्पीकर के चुनाव के बाद इनका चुनाव हो जाता है। The date of deputy speaker election कौन डिसाइड करता है, मैं बता चुका हूं, स्पीकर डिसाइड करते हैं और स्पीकर के इलेक्शन की डेट प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं। हमने ऑलरेडी इसके बारे में बात कर ली थी। ये एज ए स्पीकर एक्ट करते हैं जब स्पीकर अपने पद पर नहीं हो तो। और इसके अलावा अपना रेजिग्नेशन ये किसे देते हैं, ये अपना रेजिग्नेशन देते हैं स्पीकर को ही। याद रखिएगा ये कास्टिंग वोट नहीं करते हैं, ऐसा नहीं है कि कास्टिंग वोट करेंगे, नॉर्मल मेंबर की तरह वोट करते हैं, इनके पास कास्टिंग वोट वाला सिनेरियो नहीं होता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। एम ए अयंगर जी, याद रखिएगा पहले डिप्टी स्पीकर थे, याद रखिए पहली लोकसभा के अंदर the former speaker of the Lok Sabha, पहले डिप्टी स्पीकर है एम ए अयंगर जी। आगे एक लिस्ट भी यहां पर मैंने तैयार करी है, वो हम देख लेंगे, बट इससे पहले एक स्पीकर होते हैं जिन्हें कहा जाता है pro tem speaker. Pro tem speaker क्या होता है? जब भी न्यूली इलेक्टेड लोकसभा पहली बार मिलती है, अब पहली बार मिल रही है तो उस समय पर स्पीकर का पदभार कौन संभाले? बिकॉज स्पीकर का पदभार संभालने के लिए भी किसी को स्पीकर इलेक्ट तो होना होगा ना, पर पहली बार ही मिल रहे हैं तो पहली बार के लिए भी तो किसी को प्रिसाइडिंग ऑफिसर बनना पड़ेगा। ऐसे समय पर इन्हें प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, याद रखिएगा प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, इनकी प्रोटेम स्पीकर की ओथ भी इन्हें ही दिलाते हैं और इनके पास सारे के सारे पावर होते हैं स्पीकर को लेकर। बट याद रखिएगा ये टेम्पररी स्पीकर होते हैं, प्रोटेम स्पीकर है, टेम्पररी पीरियड के लिए, वो एक बार की मीटिंग के लिए, उसके बाद स्पीकर का चुनाव हो जाता है और स्पीकर को चुन लिया जाता है। तो क्वेश्चन ये बनता है कि प्रोटेम स्पीकर को अपॉइंट कौन करते हैं? प्रोटेम स्पीकर को अपॉइंट किया जाता है हमारे स्पीकर के द्वारा। याद रखिए बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, प्रोटेम स्पीकर को अपॉइंट कौन करते हैं? प्रोटेम स्पीकर को स्पीकर अपॉइंट करते हैं। आई होप ये पॉइंट क्लियर हो रहा होगा आपको। अगले अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट स्पीकर्स के नाम है, जैसे पहले स्पीकर हमारे थे गणेश वासुदेव मावलंकर जी, क्लियर है, याद रखिएगा पहले स्पीकर थे। इसके बाद पहली महिला स्पीकर मीरा कुमारी जी जो कि सासाराम बिहार से थी। इसके बाद जो दूसरी महिला स्पीकर है वो थी हमारे सुमित्रा महाजन जी। और अभी जो स्पीकर हैं वो सत्रहवीं लोकसभा के स्पीकर हैं हमारे ओम बिरला जी जो कि कोटा से हैं और बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। तो एक कुछ पॉइंट्स है जिन्हें आपको याद रखना है जो कि स्टैटिक्स के अंदर आपसे डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। उसी तरह हमारे जो पहले डिप्टी स्पीकर थे, हमें नाम याद होना चाहिए एम ए अयंगर जी, याद रखिएगा एम ए अयंगर जी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि कई बार स्टैटिक्स में पूछ लिए जाते हैं। अब आज के टाइम पे लोकसभा की बात करें तो आज 543 टोटल मेंबर्स है, जैसा कि हमने बात करी है। राष्ट्रपति जी कौन है हमारे? रामनाथ कोविंद जी है। अध्यक्ष बता चुका हूं मैं ओम बिरला जी है, याद रखिएगा। और जो उपाध्यक्ष हैं, डिप्टी स्पीकर हैं, वो अघोषित हैं, अभी कोई भी डिप्टी स्पीकर नहीं है, नोट कर लीजिएगा।
सदन के नेता कौन है? यहां पर लिखा है लीडर ऑफ द हाउस, जैसा कि मैंने बताया था हमारे देश के प्रधानमंत्री जी हैं। क्लियर है? Leader of the opposition vacant है, अभी हमने बात करी क्यों वेकेंट है, बिकॉज किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पास 10% सीट नहीं है, दैट्स वाई पद वेकेंट है। तो ये कुछ पॉइंट्स है, मैं डायरेक्टली ही इसलिए लेकर आया हूं ताकि चीजें आपको समझ में आ जाए। 545 सीट्स थी पहले, बट दो सीट्स जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी की थी उनका रिजर्वेशन नहीं बढ़ाया गया है, दैट्स वाई अभी जो सीट्स है वो कितनी है, 543 है। मैक्सिमम की हम बात करेंगे वो मैं आपको बता चुका हूं। ओके, इसके अलावा यहां पर हम बात करें कि कौन सी लोकसभा कब रही है, तो याद रखिएगा अभी 17वीं लोकसभा चल रही है, 2019 के अंदर चुनाव हुए हैं। ओके, सॉरी 2019 में चुनाव भी हुए थे और 2019 में 17वीं लोकसभा आ भी गई है। अभी नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री है। चुनाव कब कब हुए हैं? पहले लोकसभा के चुनाव हमने बात करी है 1951 से 52 तक चले थे, और अभी जो चुनाव है 17वीं लोकसभा के वो 2019 में हुए हैं, और अब जो चुनाव होने वाले हैं 18वीं लोकसभा के वो 2024 में होने वाले हैं। कई बार पूछा जाता है कि 18वीं लोकसभा के चुनाव कब होंगे, तो डेट याद रखिएगा 2024 के अंदर चुनाव होने वाले हैं। ठीक है, तो ये सारी बातें थी। अब किस स्टेट की कितनी सीट्स हैं, किस यूटी की कितनी सीट्स हैं, इसकी स्लाइड भी मैं लेकर आया हूं ताकि कोई कंफ्यूजन आपको ना रहे। आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, गुजरात, हरियाणा। गुजरात की बात की जाए 26 सीट्स यहाँ पर आपको मिलेगी, हरियाणा की 10 सीट्स हैं, झारखंड की 24 सीट्स, कर्नाटका 28 सीट्स, मध्य प्रदेश की बात की जाए 29 सीट्स, महाराष्ट्र 48 सीट्स। इसके बाद आप देखेंगे कि उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा 80 सीट से पूछा जाता है। कई ऐसे एरिया भी है जिनकी एक एक सीट से, पुडुचेरी की बात की जाए तो एक सीट से, दिल्ली 7 सीट्स, लक्षद्वीप 1 सीट्स। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी याद रखनी है। आई होप आपको लोकसभा समझ में आई होगी। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो हमने डिस्कस यहाँ पर कर लिए। अब हम बात करते हैं हमारे दूसरे हाउस की, जिसे कहा जाता है house of elders. House of elders इसलिए कहा जाता है बिकॉज जितने भी लोग इस हाउस के अंदर होते हैं वो काफी एक्सपीरियंस्ड होते हैं, काफी एक्सपीरियंस्ड नेता होते हैं। हम बात करें यहाँ पर राज्यसभा की, आर्टिकल 80 राज्यसभा की बात करता है यहाँ पर, जिसे हाउस ऑफ एल्डर्स या अपर हाउस के नाम से भी जाना जाता है। हाउस ऑफ एल्डर्स क्यों कहा जाता है ये मैं आपको बता चुका हूं। अब ये परमानेंट हाउस है, it is not subjected to dissolution. ये नहीं होता है कि हर 5 साल में चुनाव हो रहे हैं इसके, ये हाउस डिसॉल्व हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं। ये याद रखिएगा, Rajya Sabha is a permanent house और यहां पर जो मेंबर्स आते हैं वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होकर आते हैं। कैसे आते हैं अभी हम आगे उसके बारे में बात करेंगे। प्लस एक पॉइंट याद रखिएगा, हमारे संविधान का जो चौथा शेड्यूल है, फोर्थ शेड्यूल के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ राज्यसभा सीट्स बताई गई है कि किस स्टेट्स की कितनी सीट्स राज्यसभा में होगी, किस यूटी की कितनी सीट्स राज्यसभा के अंदर होगी। ये सारी की सारी चीजें फोर्थ शेड्यूल के अंदर ऑलरेडी बता दी गई हैं। तो राज्यसभा को लेकर आर्टिकल याद रखिएगा, आर्टिकल 80 राज्यसभा की बात करता है। इसके बाद टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी है राज्यसभा में, देखिए मैक्सिमम सीट्स की हम बात करेंगे, total number of seats maximum है 250, इसमें से यहां पर 238 सीट्स स्टेट्स और यूटी की है, मतलब स्टेट्स प्लस यूटी को अगर मिला दिया जाए तो टोटल सीट्स यहां पर है 238 प्लस 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं। 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स, देखिए सचिन तेंदुलकर जी भी राज्यसभा के मेंबर हैं, रहे हैं। तो यहां पर जो मेंबर्स होते हैं 12 मेंबर्स उन्हें प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है, जो अलग अलग क्षेत्र के होते हैं, शिक्षा के हो सकते हैं, एजुकेशन की हम बात करें, स्पोर्ट्स के हो सकते हैं, बिजनेस के हो सकते हैं, कल्चर के हो सकते हैं। तो जिस भी क्षेत्र में जिनका योगदान काफी ज्यादा है, ऐसे 12 मेंबर्स यहां पर प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। याद रखिएगा ये इलेक्शन नहीं लड़ते हैं, डायरेक्टली ये अपॉइंट हो जाते हैं, प्रेसिडेंट इन्हें डायरेक्टली अपॉइंट करते हैं। तो ये पॉइंट याद रखना है आपको, क्लियर है। चलिए आगे नेक्स्ट पॉइंट के बारे में हम बात करते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट क्या है। इलेक्शंस की बात की जाए तो लोकसभा के इलेक्शंस डायरेक्ट थे, हमने देखा था कि आप और हम डायरेक्टली वोट डालते थे, बट राज्यसभा के जो इलेक्शंस होते हैं वो इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। नोट कर लीजिएगा, हमारी जो स्टेट्स असेंबलीज होती हैं, राज्यों की जो विधानसभा होती है, वहीं से इन मेंबर्स को चुन के लाया जाता है, हम नहीं चुनते, स्टेट असेंबलीज से मेंबर्स आते हैं। हालांकि इनडायरेक्टली हम ही चुन रहे हैं, बिकॉज जिनको हमने स्टेट असेंबलीज के अंदर भेजा है वही मेंबर्स जो हैं वो चुनकर इन लोगों को राज्यसभा के अंदर भेजते हैं। तो याद रखिएगा स्टेट असेंबली से इन मेंबर्स को चुना जाता है और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट यहाँ पर प्रोपोर्शन ऑफ रिप्रेजेंटेशन जो प्रॉपरली हमारा सिस्टम है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के थ्रू यहाँ पर इन्हें चुना जाता है। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है, जब प्रेसिडेंट का लेक्चर हम पढ़ेंगे तो मैं एक ही बार में आपको डिटेल में बता दूंगा कि सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है। आप मुझे बताइएगा कि कौन सी यूटीज के अंदर उनकी असेंबली है। हाँ जी, कौन सी ऐसी यूटीज है जिनकी खुद की असेंबली है। अदरवाइज यूटी में क्या होता है, यूटी के अंदर जो रिप्रेजेंटेशन होता है या यूटी के अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है वो सेंट्रल के द्वारा किया जाता है। तो ऐसी कौन सी यूटीज हैं जिनका रिप्रेजेंटेशन है खुद का स्टेट असेंबली से, जहां से राज्यसभा के मेंबर्स को भी चुना जाता है या नहीं चुना जाता है, बताइएगा। क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, बट आई वांट कि आप मुझे बताएं और इस पर सर्च करें। आगे, it is not subjected to dissolution, ये डिसॉल्व नहीं होती जैसा कि हमने बात कर दी। हाँ, इनके जो वन थर्ड मेंबर्स होते हैं, ध्यान से सुनिएगा, वन थर्ड मेंबर्स हर दो साल के अंदर रिटायर्ड हो जाते हैं। हर दो साल में वन थर्ड मेंबर्स रिटायर्ड हो जाते हैं। इस तरीके से जो एक मेंबर होता है वो उसका जो फुल टर्म होता है वो छह साल का हो जाता है कि अगर कोई राज्यसभा के अंदर आया है तो छह साल करने के बाद वो वापस चला जाएगा। ऐसा नहीं कि राज्यसभा में आ गए हैं तो हमेशा राज्यसभा के अंदर ही रहेंगे। ये जो टर्म चलता जा रहा है, जो साइकिल चलती जा रही है कि वन थर्ड मेंबर्स हर दो साल में रिटायर्ड हो जाते हैं, ये साइकिल कुछ इस तरीके से बनाया जाता है कि जो एक मेंबर होता है उसका टेन्योर या उसका टर्म यहां पर हो जाता है छह साल का। अब उससे क्या वापस वो रीअपॉइंट हो सकता है? यस, वो रीअपॉइंट हो सकता है। याद रखिएगा, रीअपॉइंट हो सकता है, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल रीअपॉइंट किया जा सकता है। यहां तक याद रखिएगा, वन थर्ड मेंबर्स in every two years. काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कई बार ये पूछा भी गया। अब इसके बाद राज्यसभा के मेंबर्स की एलिजिबिलिटी की बात की जाए, आर्टिकल 84 की हम यहाँ पर इसकी बात करेगा और प्रॉपरली 30 साल यहाँ पर एज होनी चाहिए। वहां पर थी 25 इयर्स, यहाँ पर जो एज है वो कितनी हो जाती है, यहाँ पर एज हो जाती है आपकी 30 इयर्स राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए। जिस तरीके से हमारे स्पीकर होते हैं लोकसभा के अंदर, उसी तरीके से राज्यसभा में चेयरमैन होते हैं। और हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति जी हैं, हमारे देश के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, वही हमारे एक्स ऑफिसो चेयरमैन होते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स के, मतलब हमारी राज्यसभा के। याद रखिएगा आर्टिकल 89 जो है वो चेयरमैन की बात करता है और डिप्टी चेयरमैन की भी बात करता है राज्यसभा में। एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि राज्यसभा के जो चेयरमैन होते हैं वो उस हाउस के मेंबर नहीं होते हैं। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है ऐसा कौन, कौन सा हाउस है जिसके मेंबर या कह सकते हैं कि जिसके जो हेड हैं वो उस हाउस के मेंबर नहीं होते हैं। तो राज्यसभा के जो हेड होते हैं, बेसिकली मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ हमारे राज्यसभा के चेयरमैन की, जो कि हमारे देश के उपराष्ट्रपति होते हैं, वो राज्यसभा के मेंबर नहीं होते हैं और वो भी नॉर्मल इंस्टेंट के अंदर वोट नहीं करते हैं, वो भी कास्टिंग वोट ही करते हैं। याद रखिएगा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसी की तरह हमारे डिप्टी स्पीकर भी होते हैं, डिप्टी स्पीकर को भी उनके लोग ही चुनते हैं, राज्यसभा के लोगों में से डिप्टी स्पीकर को चुना जाता है। डिप्टी स्पीकर का क्या काम होता है, जिस समय पर, ध्यान से सुनिएगा, जिस समय पर हमारे जो देश, डिप्टी स्पीकर नहीं डिप्टी चेयरमैन की बात कर रहे हैं बेसिकली राज्यसभा में, हमारे जिस समय पर राज्यसभा के चेयरमैन मतलब हमारे देश के जो उपराष्ट्रपति हैं, जब वो राष्ट्रपति के पद पे विराजमान होते हैं, मान लीजिए कि प्रेसिडेंट की तबीयत ठीक नहीं है, कुछ इश्यूज आ गए हैं, तो हमारे देश के जो वाइस प्रेसिडेंट है वो as a as a president serve करते हैं। उस कंडीशन के अंदर जो डिप्टी चेयरमैन है वो एज अ चेयरमैन काम करते हैं। बस इतना सा काम यहां पर रहता है, याद रखिएगा। इसके बाद सबसे पहले डिप्टी चेयरमैन की हम बात करेंगे, वो थे एस वी कृष्णमूर्ति राव साहब। पहली महिला अगर बात की जाए तो वायलेट अल्वा जी थी, याद रखिएगा। और इसके बाद अगर अभी की बात की जाए तो वो है हरिवंश नारायण सिंह जी, डिप्टी चेयरमैन है राज्यसभा के, याद रखिएगा। काफी इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक्स के बारे में कई बार क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो आज हमने राज्यसभा के बारे में जाना है, लोकसभा के बारे में जाना है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स के बारे में जानेंगे कि कितने हाउस, जो दोनों हाउसेस होते हैं उनमें किस तरीके के सेशंस होते हैं, सेशन किस तरीके से किए जाते हैं, कोई बिल कैसे पास होता है, मनी बिल क्या होता है, कितने तरह के बिल्स होते हैं, रेजोल्यूशन का मतलब क्या होता है। तो ये सारी चीजें हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जानेंगे। आप सभी तब तक मेहनत करते रहिए और याद रखिएगा, आप अपने लक्ष्य को तभी पा सकते हैं जब तक आप फोकस रहें। तो फोकस रहिए, अगर आप फोकस हैं, आप कंसिस्टेंस हैं, तो लक्ष्य कितना भी बड़ा हो आप एक ना एक दिन उसे पा ही लेंगे। चलिए मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपसे मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।